हेलो नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? जैसा कि आप सबको पता है आज है फर्स्ट ऑफ अप्रैल और आज से स्टार्ट करने वाले हैं सफलता बैच। और ये सफलता बैच जो है ना फुल्ली डेडिकेटेड होने वाला है SSC JE exam का। बट अभी भी बहुत सारे बच्चे थोड़ा सा तो परेशान है और मुझे पता है आप सबकी एक परेशानी, क्योंकि मैं हर एक ग्रुप में देखता हूं बच्चों का एक मेन कंसर्न होता है और ये कंसर्न ये है, सर वैकेंसी कम आ गया सर। यस, तुम्हें पता है एक बात, तुम्हें हर एक चीज में कमी ही दिखता है बेटा, हर चीज में तुम कमी ढूंढते हो, पता नहीं तुम्हारा माइंडसेट कैसा है। लेकिन तुम इस बात को याद रखना, कोई तो बच्चा ऐसा होगा जो इस चीज को पॉजिटिव में ले रहा होगा और पॉजिटिव में ले करके जब इसका रिजल्ट आएगा उसका सिलेक्शन भी हो जाएगा और ये SSC JE में ऑफिसर भी बन जाएगा। बट अगर तुम ऐसा सोच रहे हो सर हमारे लिए ऐसा टाइम कब आएगा जब बहुत बल्क में वैकेंसी आएगी और तब मैं तैयारी स्टार्ट करना शुरू करूंगा, तो बेटा आप गलत फहमी में हो। आपका ये जो माइंडसेट है ना, पहले उसको चेंज कीजिए और तैयारी स्टार्ट कीजिए, फाइट करने का कोशिश स्टार्ट कीजिए, डेफिनेटली आपका एक सीट पक्का होगा, इसे कोई रोक नहीं पाएगा। बट ये जो तुम सोए हो ना बेटा, अपने अंदर का जो तुम्हें ये जो एनर्जी है ना उसको जो दबा के रखे हो ना, इसको कहीं और जो यूज कर रहे हो ना, इसी वजह से आप पीछे रह रहे हो। और आपका दोस्त, आपका कॉलेज फ्रेंड, आपका कलीग उसी वैकेंसी में अपना सिलेक्शन लेकर के आगे बढ़ रहा है, अपनी जिंदगी को एंजॉय कर रहा है और आप अभी भी सोच ही रहे हो बेटा। ये सब माइंडसेट का गेम है, आप अपना माइंडसेट चेंज कीजिए, डेफिनेटली आपका आगे का चीजें अपने आप सारी चीजें चेंज होते हुए दिखने वाला है। यस, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। जल्दी से आप लोग एक बार बता देंगे, सभी लोग कंफर्म करेंगे, ऑडियो वीडियो सब परफेक्ट है क्या? जल्दी से एक बार बता देंगे सभी लोग। गुड इवनिंग सभी को, गुड इवनिंग, गुड इवनिंग सभी को। क्या बात है, क्या बात है, बहुत बेहतरीन, बहुत बेहतरीन। जल्दी से एक बार कंफर्म करेंगे सभी लोग, थम्स अप करेंगे। ऑडियो वीडियो सब परफेक्ट है क्या? सर जी नोट्स बनाना पड़ेगा कि एक बार इसका जी नोट्स बनाना पड़ेगा इसका? बिल्कुल बेटा, मैं एक एक चीज बताने वाला हूं, बारीकी से बताने वाला हूं और सारी चीजें मैं आपको विद इन टेन मिनट पहले कंफर्म करूंगा। इस क्लास का क्या रूल होने वाला है, किस वे में चीजें चलने वाली है, कैसे कैसे चीजें इंगेज करेंगे, कहां पे आपका ये नोट्स मिलेगा, कहां पे आपको पीडीएफ मिलेगा, कैसे कैसे करेंगे सारी चीजों को, पूरी जर्नी के बारे में और इस सब्जेक्ट के बारे में पूरी तरह से मैं ब्रीफ करने वाला हूं और आपको सारी चीजें पता चल जाएगा। ओके, चलिए स्टार्ट करें। रेडी हैं सभी लोग? आपको दिख रहा होगा क्या सफलता बैच अब होगी सफलता की राह आसान, crash course, lecture number zero one, basic electronics, yes. और SSC JE में इस सब्जेक्ट का जो वेटेज होता है nine to eleven mark, nine to eleven mark, yes. जब जर्नी किसी चीज का स्टार्ट होता है ना तो जीरो से ही स्टार्ट होता है, और ये फंडामेंटल सब्जेक्ट है, ऐसा फंडामेंटल सब्जेक्ट जो आपको हर एग्जाम में काम आएगा। और SSC JE में जो है ये नाइन टू इलेवन मार्क्स आपको स्कोर करेगा टोटली टेक्निकल में से। ओके, तो चलिए स्टार्ट करते हैं इसको। स्टार्ट करने से पहले मैं ये बताऊंगा आपको जो इस सब्जेक्ट में आज के इस लेक्चर नंबर जीरो वन में मैं बताने वाला हूं क्या। सबसे पहले मैं बात करूंगा आज एटॉमिक स्ट्रक्चर का। आपको दिख रहा होगा क्या एटॉमिक स्ट्रक्चर क्या होता है सर, जिसको हिंदी में बोलते हैं परमाणु संरचना। सारे बच्चे पढ़े होंगे क्योंकि ये नाइन्थ क्लास का टॉपिक है, बट आपने नाइन्थ क्लास में जो पूछा वही चीज आपको इंजीनियरिंग में पूछ लिया जाता है, वही चीज आपको उस एग्जाम में पूछ लिया जाता है जिस एग्जाम में आपको जॉब मिलेगा। आप एक सरकारी इंजीनियर बनोगे और आपका सोसाइटी में जो स्टेटस है ना बेटा, अभी हो सकता है लोग आपसे बात ना कर रहा हो, और जिस दिन आपका SSC JE क्रैक हो जाएगा ना, आपसे सारे लोग बात करेंगे, सारे लोग सजेशन लेना चाहेंगे, जो आप गाइड कर दीजिए हमारे बच्चों को आपने कैसे पढ़ाई करी थी। बट वही चीज नाइन्थ क्लास से लेकर के इंजीनियरिंग तक कैसे चीजें चेंज हो गई, किस वे में चीजें पूछा जाएगा, सारी चीजों के बारे में मैं बात करूंगा इस लेक्चर के अंदर। इसके बाद अगर मैं बात करूंगा तो यहां पे बेसिक टर्म, और वो सारे बेसिक टर्म जो आपको basic electronics में काम आने वाला है। नॉट ओनली basic electronics, ये पूरे इंजीनियरिंग में जो आपने electrical engineering पढ़ा है, जो आपने electrical एंड इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग पढ़ा है, आपने डिप्लोमा करा है, आपने बीटेक करा है, इस पूरी चीजों में काम आने वाला है। ऐसा चीजें बात करने वाला हूं। अगर मैं बात करूं आज के इस क्लास का, तो मैं आपको ये सिक्योर कर दूं, आप किसी भी एग्जाम में जाओगे, अगर आज के इस लेक्चर को देख के जा रहे हो तो दो से लेके चार नंबर तक फिक्स है, हर एग्जाम में आपको डेफिनेटली देखने को मिलने वाला है। ये मैं पेपर का बात बता रहा हूं, कोई सा भी गवर्नमेंट एग्जाम देने जाओ, चाहे वो SSC JE हो, चाहे SSC JE के अलावा जितने भी AE JE का एग्जाम होता है, हर एग्जाम का बात कर रहा हूं मैं। ओके, चलिए इसके बाद मैं बात करने वाला हूं क्लासिफिकेशन ऑफ मटेरियल। यस, अब क्लासिफिकेशन में अलग-अलग तरीका है। जैसे मान, मान लो मैं आपको बात करूंगा वैलेंस इलेक्ट्रॉन क्या होता है, वैलेंस इलेक्ट्रॉन के बिहाफ पे हम मटेरियल को कितने पार्ट में कैटेगराइज किए, ठीक है सर, पता नहीं सर क्या होता है। फिर यहीं पे बात आती है एनर्जी बैंड के बिहाफ पे हम क्लासिफिकेशन ऑफ मटेरियल को कितने पार्ट में मटेरियल को क्लासिफाई किए, कौन कौन से पार्ट में क्लासिफिकेशन किए हैं, ये सारी चीजों के बारे में मैं बात करूंगा। तो यहां पे दो इनसाइट से देखने वाला हूं। एक तो मैं ये बताऊंगा जो वैलेंस इलेक्ट्रॉन के बिहाफ पे हम क्लासिफिकेशन ऑफ मटेरियल कैसे किए थे, दूसरा मैं ये बताने वाला हूं एनर्जी बैंड, जिसको आप बैंड डायग्राम भी बोलते हो, ये बैंड डायग्राम के आधार पर हम कितने पार्ट में क्लासिफाई किए हैं मटेरियल को, इसके बारे में भी मैं बात करने वाला हूं। मतलब सारी चीजें कंप्लीट, मतलब आपको ये दिख के लग रहा होगा क्रैश कोर्स। क्रैश कोर्स का मतलब ये होता है कॉन्सेप्ट को थोड़ा फास्ट फ्यूरियस मोड में कवर करने वाले हैं और वही चीज पे फोकस करेंगे जो क्रिस्प है, जो इस basic electronics का क्रिस्प पार्ट है, जहां से एग्जाम में क्वेश्चन आते हैं, उन सारी चीजों पे बात करेंगे। और इसके बाद लास्ट में करने वाले हैं, देखो ध्यान से, क्वेश्चन डिस्कशन। यस, क्योंकि इसके बिना तो जिंदगी नहीं चलेगी सर। कितना भी पढ़ लेंगे हम ये सारी चीजें, जब तक हम क्वेश्चन नहीं करेंगे ना तब तक ये बात नहीं बनेगी सर। और इसीलिए मैं लास्ट में क्वेश्चन कराऊंगा, कुछ लर्निंग क्वेश्चन होगा, कुछ प्रीवियस ईयर क्वेश्चन होगा, क्योंकि बात तो तभी बनेगी ना सर जब हम आपसे पढ़ेंगे और प्रीवियस ईयर क्वेश्चन भी बनेगा, तभी तो मजा आएगा सर, अदरवाइज मजा नहीं आने वाला है। तो जल्दी से एक बार सभी लोग कमेंट करके बता देंगे, इतना सब लोग रेडी हैं, जल्दी से बता दीजिए एक बार क्वेश्चन डिस्कशन, इतना ये सारी चीजें होने वाला है आज का रोड मैप। जल्दी से कमेंट करके सभी लोग अपना अटेंडेंस मार्क कर लेंगे, कैसे मार्क करते हैं आप सबको पता है। और एक बार खतरनाक एनर्जी कमेंट बॉक्स में दिखना चाहिए, हार्ट दिखना चाहिए, थम्स अप दिखना चाहिए, सब कुछ रेडी परफेक्ट कमेंट बॉक्स में एक बार जल्दी से बता देंगे सभी लोग। तो स्टार्ट करते हैं आज के इस क्लास को। और स्टार्ट करने से पहले आप सबको पता है एक मोटिवेशन की जरूरत होती है, एक किक की जरूरत होती है। यस, तो किक क्या है सर, इसके बारे में भी बता दूंगा, और साथ ही साथ एक आपके लिए इंफॉर्मेशन भी है, ये इंफॉर्मेशन भी मैं आपको बता दूंगा। सबसे पहले इंफॉर्मेशन क्या है सर, इंफॉर्मेशन ये है, ये है यूनिटी। क्या होता है ये, इंटरेक्टिव पोल में आपको पार्टिसिपेट करेगा, थ्री डी मॉडल लाइब्रेरी है, लाइव क्लास नोट्स डॉट है, यूट्यूब नोटिफिकेशन आएगा इससे, डैशबोर्ड एंड लीडर बोर्ड होगा इसमें, वीडियो कॉल भी कर सकता हूं मैं आपको। ये कहां पे जाया करना है, unity dot P W live dot log in पे जाया करना है, और इस पे जाकर जब रजिस्टर करोगे तो ये सारे बेनिफिट आप आसानी से ले पाओगे। ओके, ये बात हो गई। अब बात आती है मोटिवेशन की। देखो ध्यान से, आपको लगता है ना जो सर इसके बिना कैसे काम होगा, तो आप एक चीज सोच के देखना बेटा, आप जहां पे भी रहते हो ना, आप जिस जगह रहते हो, चाहे आप किसी गांव में रहते हो, चाहे आप किसी शहर में रहते हो, आप किसी से भी जाके पूछना, जो एक आपसे सीनियर होगा ना, थर्टी एज होगा, फोर्टी एज होगा, फिफ्टी एज होगा, उनसे बस ये जाके पूछना जो हमको जिंदगी में सफल होना है हमें क्या करना चाहिए, हमें जिंदगी में सफल होना है हमें क्या करना चाहिए। सबका आंसर एक ही होता है, मेहनत करो। सबका आंसर यही होता है, मेहनत करो। सबका आंसर यही होता है, मेहनत करो। तुम एक हजार बंदा से पूछोगे सब यही बोलेंगे मेहनत करो। तो करके सफल क्यों नहीं हो जाता है सब? जब यही बात है मेहनत करो तो करके सफल क्यों नहीं हो जाता? इसके पीछे एक ही चीज है, और ये चीज ये है, वो पीछे लिखा हुआ है। आप एक स्टूडेंट हो, आपने इंजीनियरिंग चूज किया है, हो सकता है इंजीनियरिंग आपका पैशन रहा हो, हो सकता है इंजीनियरिंग में आपका इंटरेस्ट रहा हो, हो सकता है आपका बैकग्राउंड में कोई कोई ना इंजीनियर रहा होगा, इसको देख करके आपने इंजीनियरिंग चूज किया होगा। हो सकता है आपका फैमिली में मम्मी पापा भैया दीदी प्रेशर डाल के आपको इंजीनियरिंग कराया होगा, जो आप आगे चल के इंजीनियर बनो। इससे कोई मतलब नहीं है आपने इंजीनियरिंग कैसे किया। आपने इंजीनियरिंग किया है ना, आपने चूज कर लिया ना मैं इंजीनियरिंग करूंगा, मैं आपने चूज किया ना अपने बीटेक कराना, अपने डिप्लोमा कराना। अब देखो बारी क्या है, यहां पे क्या लिखा है, यदि आप सपना देख सकते हैं, यदि आप सपना देख सकते हैं तो आप उसे पूरा भी कर सकते हैं। बट पहले सपना देखना जरूरी है और दूसरा बात, सपना को पूरा करना जरूरी है। और यह सपना पूरा तभी होगा जब आप चलना स्टार्ट करोगे, जब ये स्टेप बाय स्टेप चलोगे ना बेटा, तभी ये मंजिल मिलेगी। आपने बहुत लोगों को कह रखा था लास्ट में दो महीना मैं पढ़ूंगा, जिस दिन एसएससी का नोटिफिकेशन आ जाएगा ना, मैं सच बोल रहा हूं, उस दिन से मैं कुछ नहीं करूंगा, ना ही मोबाइल पे सोशल मीडिया में टाइम दूंगा, ना तुमसे बात करूंगा। मैं छह साठ दिन दो महीने कंप्लीट पढ़ूंगा और SSC JE में देखना मैं रैंक लेके आऊंगा। कहां गया वो डेडिकेशन? तुम अभी भी दो दिन हो गया नोटिफिकेशन का, तुम अभी भी पढ़ नहीं रहे हो बेटा। बट अगर अब भी डिले किए ना, अगर आज के इस सेशन को देखने के बाद भी अगर डिले किए ना, अगर आज के सेशन को देखने के बाद भी अगर आप टाइम बर्बाद किए ना, तो याद रखना जब साठ दिन बाद पेपर देने जाओगे, जब SSC JE का सीबीटी वन का एग्जाम होगा और इसके बाद जब बाहर निकलोगे ना, तो माइंड में ये सारी चीजें जरूर खटकेगी जो काश उस समय कृष्णा सर का बात सुन लिया होता, काश उस टाइम engineers wallah टीम के साथ जुड़ गया होता, तो मेरा भी कुछ अलग हालत होता। और ये मैं इसीलिए बता रहा हूं क्योंकि लास्ट टाइम जब हम लोगों ने क्रैश कोर्स स्टार्ट किया था और जब मैं सेंटर पे विजिट किया था ना, लॉट्स ऑफ बच्चों ने लॉट्स ऑफ प्यार दिया था। सर एग्जाम में एज इट इज क्वेश्चन फंसा था। आप लोगों का जो क्रैश कोर्स था, चाहे वो बेसिक electrical हो, चाहे वो basic electronics हो, चाहे वो मशीन हो, चाहे वो पावर सिस्टम हो, चाहे यूटिलाइजेशन हो, चाहे मेजरमेंट हो, लॉट्स ऑफ प्यार मिला था बच्चों की तरफ से। इसीलिए मैं बोलता हूं इस क्रैश कोर्स में जितना चीजें बताया जाएगा ना, आपको आंख बंद करके अपने फैकल्टी पे ट्रस्ट करके करके जाना है बेटा। एग्जाम में बेहतरीन परफॉर्म करोगे, इस बात को ध्यान रखना। स्टार्ट करें, चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले देखिए, दिख रहा होगा सभी को, क्या दिख रहा है सभी को? एटॉमिक स्ट्रक्चर। क्या दिख रहा है बेटा? दिख रहा है सभी को? क्या दिख रहा है? एटॉमिक स्ट्रक्चर दिख रहा है। हिंदी वाले बच्चे घबराने की नीड नहीं है, हिंदी में ही पढ़ाऊंगा क्योंकि मैंने बोला था बाइलिंगुअल बात करेंगे। यस, हिंदी में भी बात करेंगे, हिंदी में और इंग्लिश दोनों में बात करें, और ऐसे भी बात हिंदी में भी मैं कर रहा हूं। यस, परमाणु संरचना का बात करेंगे। ये देख करके लग रहा होगा सर ये तो नाइन्थ क्लास में पढ़े थे सर। जो बच्चा किसी जूनियर को पढ़ाता होगा ना, उसको लगता होगा सर ये तो मैं भी अपने बच्चों को पढ़ाया हूं। हो सकता है बहुत सारे लोग टीचर्स भी है जो हमारे क्लासरूम में जुड़ते हैं, मुझसे बात करते हैं, मुझसे पढ़ते हैं। मैं इसीलिए बहुत सारे बच्चों से अवेयर हूं। यस, देखिए ये क्या लिखा गया, ये क्या दिख रहा है आपको नीचे में, जो इसी सेंटर में जो दिख रहा है ना सर, इसमें दो किस्म का चीजें दिख रहा है सर। एक तो सर रेड बॉल है और एक ब्लू बॉल है सर। यस, एक रेड बॉल एक ब्लू बॉल है, और यहां पे भी सर घूम रहा है। ये चूड़ी देखे हो ना, अरे बैंगल्स होता है ना, तो ये बैंगल्स ही बना हुआ है, एक ये बैंगल्स है, एक ये बैंगल्स है, ऐसे लॉट्स ऑफ बैंगल्स बने होते हैं। इसी चीज को अगर देखो ना टू डी पे, ये थ्री डी डायग्राम है, अगर टू डी पे देखोगे ना बेटा तो ये ऐसे होता है। देखो ये, ये सेंटर पार्ट हो गया और ये ऐसे ऐसे देखो, ये तीन बैंगल ऐसे बना दो। ये टू डी पे दिखाने का तरीका बता रहा हूं, यही चीज देख, देखते हो आप लोग। तो बीच में जो होता है, ये जो सेंटर पार्ट में दिख रहा है ना, दो चीज दिख रहा है, एक तो होता है प्रोटॉन और एक होता है न्यूट्रॉन। सबके बारे में बताऊंगा। एक होता है प्रोटॉन, एक होता है न्यूट्रॉन। और ये जो दिख रहा है ना पाथ, ये जो दिख रहा है ना पाथ, ये जो दिख रहा है ना, जलेबी टाइप के, जलेबी आकार का जो दिख रहा है ना, ये एक्चुअली में सेल है। क्या है? ये है सेल। ये पहला सेल है, ये दूसरा सेल है, ये तीसरा सेल है। तो इसका नाम क्या देते हैं? इसको बोल देते हैं एन बराबर वन, इसको बोल देते हैं एन बराबर टू और इसको बोल देते हैं एन बराबर थ्री। ध्यान से देखना, ध्यान से देखना है सभी को। एन बराबर वन, एन बराबर टू, एन बराबर थ्री, ऐसे ही बढ़ता जाएगा, एन बराबर फोर हो जाएगा। यस, तो ये बात है सर। अब इसमें क्या है? ये तो सर प्रोटॉन और न्यूट्रॉन हो गया, इलेक्ट्रॉन कहाँ रहता है? तो ये जो चारों तरफ इस पे जो घूमता है ना, ये जो चारों तरफ घूमता है ना, वो जो घूमता है उसी का नाम क्या है? उसी का नाम है भैया जी इलेक्ट्रॉन। देखो ध्यान से, यही इलेक्ट्रॉन है। क्या है? यही इलेक्ट्रॉन है जो चारों तरफ घूमता रहता है, चारों तरफ घूमता रहता है, चारों तरफ घूमता रहता है। यस, ये क्या है? ये है एटॉमिक स्ट्रक्चर। ध्यान से सुनिएगा मेरी बातों को, एक एक बातों को ध्यान से सुनना है। थोड़ा कमेंट बॉक्स पे अभी ध्यान कम देना है, जब मैं आपको बोलूंगा कमेंट करने के लिए तब देना है। अभी इस पे फोकस कीजिए पूरी तरह से। जब हम कंटेंट का बात करेंगे तो कंटेंट का बात करेंगे, जब हम कमेंट का बात करेंगे तो हम कमेंट का बात करेंगे, और एक एक बच्चे का क्वेरीज मैं लेने वाला हूं, बट पहले पढ़ लेते हैं थोड़ा सा। ओके, इधर आइए। अब देखो क्या लिखा गया है, एक परमाणु की अवधारणा है कि एक केंद्रीय धनात्मक आवेशित नाभिक है जिसमें प्रोटॉन और न्यूट्रॉन होते हैं जो कई इलेक्ट्रॉनों से घिरे होते हैं। देखो ध्यान से, यही है the concept of an atom as a central positively charged nucleus consisting of protons and neutrons surrounded by a number of electrons. Yes, मतलब बहुत सारे इलेक्ट्रॉन से घिरे होते हैं, बट इसके सेंट्रल पार्ट में प्रोटॉन होता है और न्यूट्रॉन होता है। बट यहां पे एक सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, सबसे पहले इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये होता है सर, ये size of order of nucleus कितना होता है और size of order of atom क्या होता है। ध्यान से सुनिएगा, मेरा क्वेश्चन है एक, यस, मतलब यहां पे जो न्यूक्लियस है ये क्या है? ये है न्यूक्लियस, जो सेंट्रल पार्ट होता है ये होता है न्यूक्लियस। ध्यान से सुनिएगा, न्यूक्लियस जो है ना, इसका ऑर्डर ऑफ साइज कितना है, जल्दी से बता दीजिए कमेंट करके एक बार। ऑर्डर ऑफ साइज क्या है, इसका जो साइज है इसका ऑर्डर क्या होने वाला है, एक बार जल्दी से कमेंट कीजिएगा, फटाफट से सभी लोग कमेंट करेंगे। सर क्लास कितने आवर्स की होगी डेली? क्लास आठ से दस, आठ से दस शो चलने वाला है और आठ से दस ये शो चलेगा एक तारीख से लेकर के, आज है एक तारीख, आज से लेकर के आपको जब तक हम लोग कंप्लीट सब्जेक्ट फिनिश ना कर देंगे तब तक, मतलब जून तक मैं लेके चलने वाला हूं। शुरू में मैं आपको पढ़ाऊंगा सब्जेक्ट, फिर लास्ट में मैं कराऊंगा SSC JE का previous year question practice last में 45 डेज के बाद। इसके बाद लास्ट में कराने वाले हैं मॉक टेस्ट, मतलब आपको कंप्लीट प्लानिंग, कंप्लीट जो है ना यहाँ पे SSC JE का कंप्लीट प्रिपरेशन, कुछ भी बाकी नहीं रहेगा। बस आपको क्या करना है, शाम को आठ बजे तैयार होके मोबाइल में डेटा पैक करा के कॉपी पेन लेके आ जाना है और आराम से पढ़ाई करना है, मजे मजा आने वाला है। जल्दी से बताएंगे सभी लोग, न्यूक्लियस का ऑर्डर ऑफ साइज क्या होने वाला है? तो सर कोई बोल रहा है क्या sir ten to the power fifteen, कोई बोल रहा है sir ten to the power minus ten. अरे किसका बात मानू, देखो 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 चैट बॉक्स देखो एक बार, एक बार चैट बॉक्स देखो बेटा, क्या बोल रहा है। कोई बोल रहा है sir ten to the power minus ten, कोई बोल रहा है ten to the power plus ten. कैसे याद रखें सर, ये तो कंफ्यूज हो गया, मैं भी कंफ्यूज हो गया। टेन टू द पावर टेन ये तो बहुत बड़ा नंबर हो जाएगा sir. Ten to the power minus ten angstrom होता है सर, ये मुझे पता है सर। तो क्या मैं लिख सकता हूं इसको क्या, ten to the power minus ten metre sir. This is very important, unit is very important, ध्यान रखना है सबको, क्या unit is very important. Sir ये ten to the power minus ten करें सर, एक बच्चा बोल रहा था जो ही करेगा ten to the power minus ten उसका गेम हो जाएगा एग्जाम में ओवर। तो सर ये क्या है सर, ये भी तो मैं पढ़ा हूं सर, सर ये क्या है सर, ये तो पढ़े हो बेटा, लेकिन ये नहीं है। ये यहां पे जो बात कर रहे हैं, अभी बताऊंगा ये क्या है। यहां पे जो हम बात कर रहे हैं ये होने वाला है ten to the power minus fifteen metre, जिसको आप प्यार से फर्मी भी बोलते हो। क्या बोलते हो? प्यार से फर्मी बोलते हो। और यही क्वेश्चन एग्जाम में पूछा हुआ है, जब एग्जाम में पूछ लेगा ना तो गेम ओवर हो जाएगा। सर आपने लिखा था ten to the power minus ten metre, sir ये क्या था सर, ये भी तो कुछ था सर, ये क्या था sir ten to the power minus ten, ये था size of, size of order of atom. Yes yes, size of order of atom की जब बात की जाएगी तो याद रखना है ten to the power ten metre, that is the angstrom, one angstrom बोल सकते हैं। इसी को क्या बोलते हैं, इसी को लिख लेना, इसी को क्या बोलते हैं, इसी को बोलते हैं वन एंगस्ट्रॉम भी बोला जाता है, इस बात को ध्यान रखिएगा। इसको क्या बोलते हैं, वन फर्मी बोलते हैं, इसको भी ध्यान रखिएगा सभी लोग। देखो क्लियर है सभी को, डन है। अब तुम्हें पूछा जाएगा एग्जाम में जो ये और ये दो चीज दिख रहा है, अब दोनों में रिलेशन पूछ लेगा। कभी-कभी स्टेटमेंट डालता है ना और स्टेटमेंट में फंसाने की कोशिश करता है। फंसाएगा कैसे, ये बड़ी है ये बड़ी, मतलब आपसे ये पूछेगा साइज ऑफ एटम और साइज ऑफ न्यूक्लियस, इस दोनों का जो ऑर्डर है ना, इस दोनों में ग्रेटर कौन सा होगा, लेस कौन सा होगा। चार इस तरह का ऑप्शन फ्रेम करके देगा, आप कंफ्यूज कर जाओगे, क्योंकि आपको क्या लगता है जिसका पावर जितना ज्यादा है उतना बड़ा हो जाएगा, लेकिन आपने एक चीज मिस कर दिया, <laughs> यहां पे लगा हुआ है माइनस, और माइनस का मतलब ये होता है, इसको अगर सिंपल सहज आसान भाषा में बात करूं तो ten to the power minus fifteen का मतलब ये होता है one by ten to the power fifteen, और ten to the power minus ten का मतलब होता है one by ten to the power ten. Yes, मतलब एक का टेन टू द पावर फिफ्टीन भाग, तो छोटा हो गया ना ये, ये तो स्मॉल हो गया ना ये, और ये देखो एक का ten to the power tenth भाग, तो ये क्या हो जाएगा, ये इससे तो बड़ी हो जाएगी ना, देखो ना ये बड़ी हो जाएगी ना, मतलब ये जो ten to the power ten है ये क्या है, ये size of order of atom. Simple सी बात है सर, एटम का साइज बड़ा होगा, ये पूरा एटम है और एटम के बीच में न्यूक्लियस है सर, तो न्यूक्लियस का जो साइज ऑफ ऑर्डर होगा वो छोटा होगा ना बेटा। याद करने का लॉजिकल वे कभी नहीं भूलोगे, कभी ऑप्शन में नहीं फंसोगे। देखो ध्यान से, क्लियर है सभी को? सभी को क्लियर है? जल्दी बता देंगे। सभी को क्लियर है? आज लगता है टाइम वेस्ट होगा। विक्रम, अगर बेटा इस माइंडसेट से आप इस क्लास को ज्वाइन किए हैं तो मैं बोलूंगा थैंक यू सो मच। अगर आपको लगता है जिंदगी में मेरा टाइम ये टीचर वेस्ट कर देगा तो थैंक यू सो मच। आप जिंदगी में अभी 20 साल के हुए हो गए, 22 साल का हो, हो सकता है आपका एज जो रहा होगा, और ये इतना अच्छा प्यारा सा कमेंट आपने किया, बहुत थैंक यू सो मच इसके लिए। बेटा मेरा कोई शौक नहीं है ये, और सच बता रहा हूं, जब SSC JE के पेपर उठा के देखोगे, मैं क्वेश्चन भी कराऊंगा आपको, तब आपको लगेगा अच्छा एग्जाम में तो पेपर में आ गया था, सर ने तो पढ़ाया ही नहीं था ये, तब दांत तले उंगली चली जाएगी और पता लगेगा ये क्या हो गया मेरे साथ। यस, ओके, क्लियर। पता है मुझे, मुझे पता है तुम ये सब कमेंट क्यों कर रहे हो ना, ये सब भी मुझे पता है, क्योंकि मैं तुम्हें अच्छी तरह से जानता हूं। आपको लगता होगा ना मैं नहीं जानता हूं, एक एक बच्चे का कमेंट, एक एक बच्चे को मैं जानता हूं, क्योंकि आप इस चैनल से जुड़े हुए हो, आप कहां पे जाके क्या कमेंट लिखते हो, एक एक चीज पता है बेटा, सारी चीजें पता है। तो इसीलिए प्लीज अगर आपको ऐसा लग रहा है तो सॉरी, आप टाइम का यूज कर लीजिए इफेक्टिवली। चलिए आइए यहाँ पे, बाकी बच्चे हमारे लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। अब आओ यहाँ पे, यहाँ पे क्या लिखा है, इंपॉर्टेंट पॉइंट, ध्यान से देखना बेटा, क्या लिखा है आपको पता है। एटम के अंदर क्या होता है, प्रोटॉन। एटम के अंदर क्या होता है, न्यूट्रॉन। क्या होता है, इलेक्ट्रॉन होता है, तीनों चीज होता है। यस, इसका लोकेशन का बात करेगा, लोकेशन पूछता है, तुमसे पूछता है ना कोई, जब मिलते हैं तो क्या पूछता है, और भाई कहां से हो, यही तो पूछता है ना। तो यस, इसका लोकेशन क्या होगा, प्रोटॉन का लोकेशन इनसाइड द न्यूक्लियस होगा, न्यूट्रॉन का लोकेशन इनसाइड द न्यूक्लियस होगा, इलेक्ट्रॉन का लोकेशन आउटसाइड द न्यूक्लियस होगा। डन है सभी को? अरे डन है सभी को, क्लियर है सभी को? क्या बात है। ये देखो ध्यान से, चार्ज क्या होगा, 1.6 into ten power minus nineteen coulomb. Yes, ये क्या होगा, माइनस नाइनटीन कुलम्ब होगा बेटा। इस पे चार्ज क्या होगा न्यूट्रॉन पे, ये हो जाएगा जीरो। यस, अगर बात करें इलेक्ट्रॉन पे कितना चार्ज होगा तो माइनस में होगा, ध्यान देखना यहाँ पे, यहाँ पे माइनस है और यहाँ पे प्लस है। यस, ये कितना होगा, minus one point six into ten to the power minus nineteen coulomb. Yes, ध्यान से, जितना चार्ज इलेक्ट्रॉन पे होता है उतना ही चार्ज प्रोटॉन पे होता है, और एक एटम के अंदर जितना इलेक्ट्रॉन होता है उतना ही प्रोटॉन होता है। मतलब अगर मैं बोलूं एक एटम इलेक्ट्रिकली कैसा होता है तो मैं बोल सकता हूं एटम इज इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल। क्यों? क्योंकि total positive charge equal to total negative charge होता है। देखो ध्यान से, क्लियर है सबको? इसी तरह अगर मैं बात कर लूं मास का, तो मास भी देख लीजिए ध्यान से, बट ध्यान रखिएगा यहाँ पे, यहाँ पे जो मैं मास का बात कर रहा हूं ना, ये मास ग्राम में है। क्या है ये? मास ग्राम में है। आपसे एग्जाम में केजी में पूछ लिया जाता है, तो इसको केजी में कन्वर्ट कर लेना, ten to the power minus three और जोड़ देना, यही तो हो जाएगा, यही तो होगा ना। यस, ये देखो ये क्या है, ये है इसका मास, ये क्या है, ये है इसका मास। यस, क्लियर है सभी को? 1.67 है, 1.68 है और ये 9.1 into ten to power minus 24 है। यस, क्लियर है सभी को। इसके बाद देखो ध्यान से, मास एएमयू में बोला जाएगा तो वन के अप्रोक्सीमेट होता है, ये वन, वन के अप्रोक्सीमेट और ये जीरो के अप्रोक्सीमेट होता है। और बात आती है एएमयू क्या होता है सर, तो एएमयू होता है atomic mass unit. Yes, atomic mass unit होता है। डन है सभी को, जल्दी से बता दीजिए। यहां पे कितना, ट्वेंटी, ट्वेंटी एट, ये ट्वेंटी एट लिख लेना। डन है सभी को, इतना डन है सभी को, जल्दी से बता दे। यहां तक क्लियर है सबको। सर basic electronics अगर शुरू ना की तो Crash Course करूं या अशोका बैच से करूं, आपको कहीं से भी पढ़ रहे हो, आपको ये सारे कोर्स आपको पूरी तरह से सीखने में, रिवीजन करने में और सब्जेक्ट को समझने में बहुत ही ज्यादा मददगार साबित होने वाला है, क्योंकि ये फास्ट एंड फ्यूरियस, जिसको आप अपने भाषा में Crash Course बोलते हो, यही चीज होने वाला है। डन है सभी को यहां तक। चले आगे बढ़े, चलिए अब थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं। अब बात करते हैं क्या एटॉमिक वेट क्या होता है। सर ये एटॉमिक वेट किसको बोलते हैं? तो जब भी बात कहीं की जाएगी एटॉमिक वेट का तो दो चीज होगा। क्या होगा? एक होगा नंबर ऑफ प्रोटॉन, ध्यान से सुनना, number of protons, yes, plus क्या, number of neutrons, number of neutrons, yes. इस दोनों को जब जोड़ देंगे ना, जस्ट जितना नंबर ऑफ न्यूट्रॉन होगा और जितना नंबर ऑफ प्रोटॉन होगा, इस दोनों को जोड़ देंगे, मतलब न्यूक्लियस के अंदर में जो चार्ज पार्टिकल है ना, इस दोनों को समअप कर दो, सारे जो नंबर ऐड करोगे तो आ जाएगा क्या, एटॉमिक वेट बोलते हैं इसी को। डन। अगर बोला जाएगा एटॉमिक नंबर तो ये इक्वल होता है क्या, नंबर ऑफ क्या, क्या बोलते हैं, नंबर ऑफ प्रोटॉन बोल लो, यस, या फिर इसी को क्या बोलते हैं, नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन भी बोलते हैं। बट जब आप केमिस्ट्री में आगे पढ़ोगे ना बेटा, तो आपको ये पता चलेगा ये इलेक्ट्रॉन वाला जो बात है ना, ये आगे जाके गलत साबित हो गया था और इलेक्ट्रॉन को आगे जाके हटा दिया गया, यहां हटा दिया गया था यहां से। बट आपको यहां पे अभी दोनों चीज पढ़ के रखना है। एटॉमिक जो नंबर होता है ये होता है नंबर ऑफ प्रोटॉन के इक्वल, और इसी को बोलते हैं नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन, क्योंकि एक एटम के अंदर जितना नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन होता है उतना ही नंबर ऑफ प्रोटॉन होता है। और यहां पे हम basic electronics पढ़ रहे हैं, केमिस्ट्री नहीं पढ़ रहे हैं, तो उतना डीप में लेके मैं नहीं जाऊंगा आपको। यस, देखिए नीचे क्या लिखा है, in a normal atom the number of protons is equal to the number of electrons, thus atom is electrically neutral. Question पूछेगा एटम कैसा होता है, तो आप बोलोगे एटम इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल होता है। क्यों होता है? क्योंकि यहां पे total number of positive charge total number of negative charge के इक्वल होता है। डन है सभी को, जल्दी से देख लो ध्यान से, ये नोट पॉइंट है। डन है सभी को, यहां तक थम्स अप कर दीजिएगा सभी लोग, क्लियर है सबको। और बॉक्स में बंद है, याद करने में आसानी होगा, इसलिए इसको बॉक्स में बंद करके रखिए। जो अच्छा चीज होता है ना उसको बॉक्स में बंद करके रखो। जल्दी से बता दीजिए सभी लोग, डन है सभी को।
सर मैं इलेक्ट्रॉनिक्स नहीं पढ़ा हूं तो क्रैश कोर्स से basic electronics पूरा पढ़ लेंगे तो हाँ पहले पढ़ो तो सही। देखो यहां पे मैं पहले बता दे रहा हूं, जो बच्चा एक बार पढ़ा है, क्योंकि मुझे पता है बच्चे जब पढ़ते हैं ना तो बहुत बार पढ़ते हैं, एक बार, दो बार, तीन बार, चार बार, पांच बार, पता नहीं कितने बार पढ़ते हैं। बट एक बार आप यहां से पढ़ो तो सही, आपको सारे सब्जेक्ट फिंगर टिप्स पे आने वाला है। सारे सब्जेक्ट का बात कर रहा हूं, नॉट ओनली basic electronics. जो अपकमिंग सब्जेक्ट है ना, जो अपकमिंग सब्जेक्ट देखने को मिलेगा ना, वो भी वन ऑफ द बेस्ट मिलने वाला है। इस बात का मैं आपको ट्रस्ट दिलाता हूं। डन है सभी को? चलिए अब देखो ध्यान से, अब क्या है, अभी क्या यहां पे क्या दिख रहा है, the maximum number of electrons in shell. ये सेल क्या होता है सर, ये सेल क्या होता है सर, यही नहीं समझ में आता है। चलो यहां पे देखो ध्यान से, ये सेल दिख रहा है आपको। सेल क्या होता है? सेल होता है the electrons around an atom's nucleus follow a pathway known as shell which is also referred as energy level. मतलब जो न्यूक्लियस है ना, इसके चारों तरफ का जो पाथ है जहां पे इलेक्ट्रॉन घूमता रहता है, यस, उसी को बोला जाता है सेल। उसी को क्या बोलता है? उसी को बोलते हैं एनर्जी लेवल भी बोला जाता है। दूसरे शब्दों में सेल को ही एनर्जी लेवल बोला जाता है। यस, और कितना होता है ये? तो ये होता है एन बराबर वन। पहला सेल को एन बराबर वन बोल दो, क्या बोल दो? एन बराबर वन को फर्स्ट सेल बोल दो, क्या बोल दो? फर्स्ट सेल बोल दो, फर्स्ट सेल। यस, इसी को क्या बोलते हैं? इसी को के नाम दे देते हैं, अगर आपने पढ़ा होगा केमिस्ट्री तो। यही क्या होता है? एन बराबर टू होता है, यही एन बराबर थ्री होता है, यही एन बराबर फोर होता है। इसी को बोलते हैं क्या? के एल, इसी को एम बोलते हैं, इसी को एन बोलते हैं। अगर याद है तो जल्दी से कमेंट बॉक्स में एक बार कमेंट कर देंगे सभी लोग। यहीं पढ़े हो क्या? हाँ जी, यहीं पढ़े हो या कुछ और पढ़े हो, जल्दी से बता देंगे। ये हो गया सर। सर ये नहीं पूछ रहा है, टॉपिक कुछ और लिखे हो आप। मैं लिखा हूं maximum number of electron in a shell, N E का वैल्यू कितना होता है, मान लो एन ई लिख देते हैं, मैक्सिमम नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन कितना होता है, तो ये होता है टू एन स्क्वायर। यस, ये फॉर्मूला होता है। सर पहला सेल में कितना इलेक्ट्रॉन रुकेगा सर, पुट कर दो ना, क्या हो जाएगा? फर्स्ट सेल में पूछ रहे हो इलेक्ट्रॉन, अरे पुट कर दो मेरे भाई। मतलब सर के में कितना होगा, के में अगर पूछेंगे इलेक्ट्रॉन कितना होगा तो टू मल्टीप्लाई बाय वन का स्क्वायर कर देंगे सर, दो इलेक्ट्रॉन नहीं होता है पहले में, जो के वाला होता है, के सेल होता है, उसमें दो इलेक्ट्रॉन रह सकता है। सर दूसरा बात करेगा तो सेकेंड सेल का बात करेगा तो फॉर्मूला में पुट कर देना, क्या हो जाएगा एन का वैल्यू टू मल्टीप्लाई बाय टू का स्क्वायर कितना होगा बेटा, एट इलेक्ट्रॉन नहीं होगा। जल्दी से बताओ, देखो देखो ध्यान से, क्लियर हो रहा है? यस, दो इलेक्ट्रॉन, एट इलेक्ट्रॉन, तीसरा तीन का स्क्वायर नौ दुनिया अठारह, चौथा फोर का स्क्वायर मल्टीप्लाई बाय टू, तो कितना होगा, अठारह के बाद कितना हो जाएगा, बत्तीस हो जाएगा। ऐसे ही कंटिन्यू चलता जाता है, टू एट एटीन। देखो ध्यान से क्या होता है, टू एट और एटीन और ये कितना होता है थर्टी टू, यही तो होता है। ये के हो गया, एल हो गया, एम हो गया, एन हो गया। अरे याद आया कुछ?
यस। फिर नीचे में क्या लिखा है, ये ऑर्बिट क्या होता है? तो ऑर्बिट देखो, जो सेल है ना, सेल पे ही तो इलेक्ट्रॉन घूमता रहता है। तुम्हारा घर और तुम्हारा कॉलेज, तुम्हारा घर और तुम्हारा कॉलेज के बीच में जो रास्ता होगा, उसी रास्ता से तो तुम बार बार जाओगे आओगे, जाओगे आओगे, जाओगे आओ, आओगे। इलेक्ट्रॉन जिस पाथ पे बार बार घूमता रहता है, बार बार घूमता रहता है, उसी को क्या बोला जाता है? ऑर्बिट बोला जाता है। सर डेफिनेशन क्या होगा ये बता दो। An orbit refers to the specific path और region followed by an electron around the nucleus of an atom. जिस पाथ पे बार बार इलेक्ट्रॉन घूमता रहता है, घूमता रहता है, घूमता रहता है, उसी को क्या बोला जाता है? ऑर्बिट बोला जाता है। सर ये ऑर्बिटल क्या होता है? सर ये सबसेल क्या होता है? एनीवन, किसी को पता है क्या? किसी को पता है क्या ये सबसेल क्या होता है? सर ये ऑर्बिटल क्या होता है? एनीवन, कोई बता सकता है ऑर्बिटल क्या होता है? जल्दी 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 से बताएंगे। ये सारी चीजें आपको जनरल साइंस में भी काम आएगा। फिर मत बोलना कृष्णा सर पढ़ाए थे और एग्जाम में पूछ लिया गया। अरे एग्जाम में क्वेश्चन ही तो बनना चाहिए तुमसे, यही तो चाहिए ना एग्जाम में। सिलेक्शन इज वेरी इंपॉर्टेंट। तुम्हारा भी एम है तुम्हारा सिलेक्शन, हमारा भी एम है तुम्हारा सिलेक्शन, दोनों मिलके करेंगे मेहनत और पाएंगे सिलेक्शन। क्या मजा आ जाएगा ना। जल्दी से बताए सभी लोग, ऑर्बिटल क्या होता है? कोई पूछेगा what do you mean by orbital, तो बोलोगे एसपीडीएफ। नो नो नो, ये तो रिप्रेजेंट करते हैं। ऑर्बिटल होता क्या है? तो कोई पूछेगा ऑर्बिटल क्या होता है, तो आप बोलना जिस जगह पे इलेक्ट्रॉन का होने का प्रोबेबिलिटी मैक्सिमम होगा, ध्यान से सुनना, एटम में जिस जगह इलेक्ट्रॉन के होने का प्रोबेबिलिटी मैक्सिमम होगा दैट इज कॉल्ड ऑर्बिटल। क्या बोलना? जहां पे इलेक्ट्रॉन का होने का प्रोबेबिलिटी मैक्सिमम होगा उसी को बोला जाता है ऑर्बिटल। डन है सभी को। सेल क्या होता है, सबसेल क्या होता है? तो सेल के अंदर में, सेल के अंदर में जो होता है जगह, उसी को बोला जाता है सेल, जहां सब सेल जहां पे इलेक्ट्रॉन रहता है। ये सब डीप की बात हो गई, बस मैं आपको बता दिया। अगर आपसे आएगा एग्जाम में, केमिस्ट्री में आएगा तो आपको डेफिनेटली उसका आंसर कर पाओ। डन है सभी को। चलिए आइए, अब देखो ध्यान से, ये दिख रहा होगा सभी को, यस दिख रहा है फर्स्ट सेल, यस सर, दो इलेक्ट्रॉन, अच्छा जी। दूसरा में कितना दिख रहा है? सेकेंड सेल में एट इलेक्ट्रॉन। तीसरा में क्या दिख रहा है? एटीन इलेक्ट्रॉन दिख रहा है। ये न्यूक्लियस है, ये ये भाई साहब क्या है, ये दिख रहा है क्या? जल्दी जल्दी बताओ ना। ये न्यूक्लियस दिख रहा है, ये फर्स्ट ऑर्बिट, यस, क्योंकि एन बराबर वन दिख रहा है सभी को। ये एन बराबर वन दो इलेक्ट्रॉन, एन बराबर टू एट इलेक्ट्रॉन, एन बराबर थ्री एटीन इलेक्ट्रॉन। काउंट करके देख लेना, एटीन होगा, नाइनटीन नहीं होगा, नाइनटीन होगा एक गायब कर देना, लेकिन नहीं होगा, मैंने काउंट करके लेकर आया है। यस, देखो ध्यान से, देखो ध्यान से देखेंगे सभी लोग, डन है सभी को, सभी को ये डन है। आराम से देखते जाइए, मजे मजे में देखते जाइए, और ये सारा चीज आपको मिल जाएगा कहाँ पे, ये सारा चीज, ये सारी पीपीटी कहाँ मिलेगी, ये सारा चीज कहाँ मिलेगा आपको, ये सारा चीज मिलेगा Krishna sir PW Telegram channel को ज्वाइन कर लीजिएगा, यहाँ पे एज इट इज पीपीटी मिलेगी। साथ ही साथ अगर आपने अभी तक पीडब्ल्यू ऐप ज्वाइन नहीं किया है तो पीडब्ल्यू ऐप को भी इंस्टॉल कर लेना, एज इट इज पीपीटी आपको वहां पे भी मिल जाएगी। यस, क्लास के तुरंत बाद ही। अब आओ यहाँ पे सर अपने काम का तो ये दोनों चीज है सर, क्या क्या है ये, ये है सिलिकॉन, देखो ध्यान से, ये है सिलिकॉन। यस सर, ये क्या होता है सर, ये है अपना semiconductor, इसी के बारे में तो पढ़ने वाले हैं, इसी को समझने के लिए तो ये सारी चीजें पढ़ा रहा हूं बेटा, ध्यान से देखो। ये क्या है सर, ये है जर्मेनियम, देखो ध्यान से देखना, ये है जर्मेनियम, देखो ध्यान से, इसको जे जी ई से रिप्रेजेंट करते हैं। सर इसका एटॉमिक नंबर कितना होता है, कोई पूछेगा एटॉमिक नंबर, सर एग्जाम में एटॉमिक नंबर पूछ लिया जाता है क्या? हाँ, और क्या पूछ लेगा, जर्मेनियम का एटॉमिक नंबर फंस जाओगे आप। 32 होता है, याद रखना, देखो यहां पे लिखा भी हूं, कितना होता है बेटा, 32 होता है, याद रखना। जर्मेनियम का कितना, 32 होता है, यस देखो 32 होता है। सर इसका सिलिकॉन का 14 होता है, सिलिकॉन का कम पूछेगा क्योंकि ये सबको याद होता है, बट जर्मेनियम सबको याद नहीं होता है, समझ के रखना विनोद। डन। अब देखो ध्यान से, अब एक बात और सर, इसको जब इलेक्ट्रॉन फील करेंगे इसके सेल में तो किस पैटर्न पे फील करने वाले हैं, ये देखो ध्यान से, 2 8 4, मतलब पहला सेल में 2, दूसरा सेल में 8, तीसरा सेल में 4। इसीलिए बोला जाता है क्या, सिलिकॉन के पास जो वैलेंस इलेक्ट्रॉन है, ये वैलेंस इलेक्ट्रॉन क्या होता है अभी भी पता चलेगा, टेंशन मत लो। ये जो वैलेंस इलेक्ट्रॉन है, कितना है वैलेंस इलेक्ट्रॉन, 4 वैलेंस इलेक्ट्रॉन है, देखो ध्यान से, ठीक है सर। सिलिकॉन के पास 4 वैलेंस इलेक्ट्रॉन, ठीक है सर। जर्मेनियम में आओ, कितना होता है एटॉमिक नंबर, 32, पहले में 2 डाल दिए क्योंकि 2 ही का लिमिट है पहले का, दूसरे में 8 डाल दिए, 80 का लिमिट है सर, तीसरे में कितना 18 डाल दिए, मैक्सिमम लिमिट 18 ही तो है, तो 2 हो गया, 8 हो गया, 18 हो गया सर, ये तो 28 हुआ। अब कितना डालना पड़ेगा सर, 4 और डाल दो, देखो ध्यान से, इसका बैलेंस इलेक्ट्रॉन कितना हुआ सर, इसका बैलेंस इलेक्ट्रॉन 4 हो गया सर। अच्छा ये भी semiconductor है, मतलब समझे दया, मतलब semiconductor वाले जितने भी एलिमेंट होगा, semiconductor वाले जितने भी एलिमेंट होगा उसके आउटर मोस्ट ऑर्बिट में, मतलब उसके पास जो वैलेंस इलेक्ट्रॉन होगा वो 4 होगा, एक सिलिकॉन दूसरा जर्मेनियम। तो सर कार्बन के पास भी तो 4 ही होगा, देखो देखो ध्यान से, एटॉमिक नंबर कार्बन का कितना होता है सर? सिक्स होता है। तो सर इसमें जो फील करेंगे पहले में दो और दूसरे में चार ही हो जाएगा, तो इसके पास भी तो चार ही होता है सर। क्या वैलेंस इलेक्ट्रॉन चार ही होता है? तो सर कार्बन भी तो semiconductor हुआ ना। कौन कौन एग्री करते हो कार्बन semiconductor है? जल्दी से बताएंगे सभी लोग। कौन कौन बच्चा एग्री करता है कार्बन भी semiconductor है? जल्दी से कमेंट बॉक्स में बता देंगे सभी लोग। कितने बच्चा एग्री करते हो ये कार्बन भी semiconductor है? जल्दी से बता देंगे सभी लोग। सर कार्बन semiconductor, हाँ सर चार ही तो है वैलेंस इलेक्ट्रॉन, तो ये भी तो semiconductor हुआ ना। बात तो सही बोल रहे हो सर। क्या ये semiconductor है? और अगर यस तो क्यों, अगर नो तो क्यों? केवल चार हो जाने से नहीं होगा। अगर तुम्हारा नाम रख दूं मैं, तुम्हारा नाम जैसे मनीष हो गया, अनुज हो गया, अंशुल हो गया, तुम्हारे नाम के तो बहुत सारे लोग होंगे तुम्हारे गांव में, है ना सर? बहुत सारे, सच बात है सर। क्या वो तुम्हारे फैमिली के मेंबर है? नहीं सर, ऐसा तो बिल्कुल भी नहीं है। और भी चीजें देखा जाता है, केवल नाम देखने से तो ना मान लेंगे, बिल्कुल भी नहीं मानेंगे। तो क्यों, क्यों ऐसा क्या बात है? तो बेटा अगर बात करोगे कार्बन को, तो कार्बन में जो बैंड गैप है, अभी बैंड गैप के बारे में बात करेंगे आगे, बस अभी सुनना ये वर्ड, ये वर्ड के बारे में बताऊंगा। कार्बन का जो बैंड गैप होता है, मतलब बैलेंस बैंड और एनर्जी बैंड, बैलेंस बैंड और कंडक्शन बैंड के बीच का जो गैप होता है ना, ये 5.6 इलेक्ट्रॉन वोल्ट होता है। मतलब जो ईजी का वैल्यू होता है ना, ये नियरली इक्वल टू 5.6 इलेक्ट्रॉन वोल्ट होता है। यस, और जब ये 5.6 इलेक्ट्रॉन वोल्ट होता है तो यहां पे जब वैलेंस बैंड से कंडक्शन बैंड में जाना होगा चार्ज कैरियर को, तो इसके लिए इतना एनर्जी की रिक्वायरमेंट होगी। और आपको पता है अगर कोई semiconductor है, चाहे सिलिकॉन का बात करो चाहे जर्मेनियम का बात करो, तो उसका जो एनर्जी बैंड गैप होता है, ईजी का जो वैल्यू होता है वो 1.1 से लेकर के, या ऐसे बोल सकते हो 1.3 से लेकर 1.5 इलेक्ट्रॉन वोल्ट के बीच में लाई करेगा। देखो ध्यान से सर, ये तो बहुत ज्यादा है सर 5.6, ये कहां 1.3, मैक्सिमम मान लो 1.5 हो जाएगा, ये तो 5.6 है। ये इलेक्ट्रॉन जो है ना बैलेंस बैंड से कंडक्शन बैंड में जा ही नहीं पाता है, और जा ही नहीं पाता है तो ये जो नेचर है ना, ये semiconductor की तरह नहीं बन पाता है बेटा। इसीलिए ये कैसा है, ये कैसा है, ये कैसा होता है, कार्बन कंडक्टर होता है या इंसुलेटर होता है? कमेंट बॉक्स में जल्दी से बताओ, कार्बन कैसा होता है? semiconductor तो नहीं हुआ भाई साहब, यस semiconductor तो नहीं हुआ ये, तो क्या होगा यहां पे? कंडक्टर होगा या फिर इंसुलेटर होगा? क्या बताओ?
जल्दी से बताओ, जल्दी से बताएंगे सभी लोग। कंडक्टर होगा या इंसुलेटर होगा, किसमें टिक करूं मैं? जल्दी से जल्दी से किसमें टिक करूं? सर कंडक्टर होता तो ओवरलैप होता ना सर। सर ये तो 5.6 इलेक्ट्रॉन वोल्ट है, या ऐसे बोल सकते हैं ग्रेटर देन 5 इलेक्ट्रॉन वोल्ट बोल सकते हैं सर। यस, तो ये क्या हो जाएगा? ये इंसुलेटर हो जाएगा। सभी को क्लियर है? जल्दी से बता देंगे एक बार कमेंट बॉक्स में। डन है, समझ में आ रहा है? हर चीज के पीछे लॉजिक होता है। और मैं बता रहा हूं जमाना चला गया बेटा जब आप कोई कॉम्पिटिटिव एग्जाम रट्टा मार के निकाल लेते थे, अब वो समय नहीं रहा। घुमा के क्वेश्चन पूछेगा, स्टेटमेंट डाल के क्वेश्चन पूछेगा, मैच टाइप क्वेश्चन पूछ रहा है SSC JE के एग्जाम में। अगर आपको कॉन्सेप्ट पता है ना, डेफिनेटली क्वेश्चन को बना के आओगे और सही बना के लेके आओगे। This is very important. Done है सभी को? सभी को डन है यहां तक? आइए ध्यान से, इधर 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 इधर। सर ये वैलेंस इलेक्ट्रॉन क्या होता है सर? आपने ये भी बात करा था सर, हर चीज के बारे में बताऊंगा। आज का क्लास पहला क्लास है, पूरे फाउंडेशन मैं बता दूंगा और इसका स्टार्ट भी कर दूंगा आज, टेंशन नहीं लेना है आपको। डन। आइए, ये क्या है? ये है valence electron. <laughs> Okay okay okay, ठीक है, इंसुलेटर है, यस ओके ठीक है। आइए यहां पे देखो क्या वैलेंस इलेक्ट्रॉन, ये क्या है भाई? The electrons in the outermost orbit of an atom is known as valence electron. मतलब बाह्यतम कक्षा का इलेक्ट्रॉन, आउटरमोस्ट ऑर्बिट। अगर मैं बात करूं यहां पे, देखो ध्यान से, आउटरमोस्ट ऑर्बिट का मतलब क्या होता है? देखो सबसे बाह्यतम कक्षा, यहां पे कितना है बाहर में, 1 2 3 4, तो क्या है ये? 4 इलेक्ट्रॉन। ये क्या है भाई? यह है 4 इलेक्ट्रॉन। तो क्या बोलते हैं इसका वैलेंस इलेक्ट्रॉन 4 है, मतलब आउटरमोस्ट ऑर्बिट में कितना इलेक्ट्रॉन है, दैट इज द 4। यस, यहां पे देखो ध्यान से, 1 2 3 4, आउटरमोस्ट ऑर्बिट में कितना इलेक्ट्रॉन है? 4। यही तो है आउटरमोस्ट ऑर्बिट। इलेक्ट्रॉन कहां घूम रहा है बार बार? यही तो घूम रहा है, इसी को तो बोले थे ऑर्बिट। जहां पे इलेक्ट्रॉन बार बार घूमेगा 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 उसी को ऑर्बिट बोले थे। तो बाहर वाला ऑर्बिट क्या है? आउटरमोस्ट ऑर्बिट, यही तो है जहां पे 4 इलेक्ट्रॉन है। यस, देखो ना 4 लिखे हैं इलेक्ट्रॉन। क्लियर है सभी को? सर ये वैलेंस इलेक्ट्रॉन क्या होता है? तो the electron in the outermost orbit of an atom is known as valence electron. सबसे पहला लाइन। दूसरा लाइन देखना ध्यान से, ध्यान से देखते जाना बस। क्या लिखा गया है? The outermost orbit can have maximum of 8 electron. ध्यान से सुनना, जो आउटरमोस्ट ऑर्बिट का इलेक्ट्रॉन होता है उसके पास मैक्सिमम कितना हो सकता है? केवल और केवल 8 इलेक्ट्रॉन हो सकता है। इस बात को ध्यान रखिएगा। यस, तीसरा पॉइंट क्या है? ये जो वैलेंस इलेक्ट्रॉन है ना, ये फिजिकल और केमिकल प्रॉपर्टी किसी भी मटेरियल का डिसाइड कर सकता है। किसी भी मटेरियल का जो वैलेंस इलेक्ट्रॉन को देख करके आप ये बता सकते हो, अच्छा तुम्हारे पास 4 इलेक्ट्रॉन है, तुम हो semiconductor, तुम्हारे पास 3 इलेक्ट्रॉन है, तुम पक्का कंडक्टर हो। मतलब, मतलब एक छोटा सा टेबल बना देना यहां पे, और टेबल के नीचे लिख देना क्या, टेबल में लिख देना क्या, अगर वैलेंस इलेक्ट्रॉन का वैल्यू, ध्यान से सुनना, अगर ग्रेटर देन 4 इलेक्ट्रॉन हो गया तो ये हो जाएगा इंसुलेटर। देखो ध्यान से देखना, यस, अगर बैलेंस इलेक्ट्रॉन इक्वल टू 4 हो गया तो ये हो जाएगा semiconductor. इस पे भी क्वेश्चन आया हुआ है SSC JE exam में। यस, अगर वैलेंस इलेक्ट्रॉन लेस देन 4 हो गया तो ये क्या हो जाएगा बेटा, ये हो जाएगा। ये भी एक प्रॉपर्टी है, ये सब अलग-अलग प्रॉपर्टी है और इस सब प्रॉपर्टी पे एग्जाम में क्वेश्चन फ्रेम होके आया हुआ है। और जब एग्जाम में जाओगे, जब प्रीवियस ईयर सोल्व करोगे ना बेटा, और जब क्वेश्चन दिखेगा ना तो लगेगा सर ने बताया था और इसी से क्वेश्चन आ गया। देखो ध्यान से नोट करो फटाफट। डन है सभी को? डन है सभी को? What about selenium? Yes, selenium is also a semiconductor. Yes, selenium भी semiconductor होता है, लेकिन जब बात करेंगे सेलेनियम का कब, जब सेलेनियम की बारी आएगी तब। अभी जब इसकी बात आई तो इसके बारे में बात कर लीजिए। जो सेलेनियम होता है this is also a semiconductor, इसका भी नेचर semiconductor की तरह ही होता है बेटा। क्लियर है सभी को? डन है? यस, क्लियर। चलिए बहुत बेहतरीन। आइए यहां पे सर, ये तो बात होगी वैलेंस इलेक्ट्रॉन। सर एक फ्री इलेक्ट्रॉन भी होता है सर। यस यस यस, सही सुन रहे हो, सही सुन रहे हो। अगर ये सुने हो ना तो बिल्कुल सही सुने हो। फ्री इलेक्ट्रॉन क्या होता है सर? देखो ध्यान से, ये होता है the valence electron which are loosely attached to the nucleus are known as free, free electron. मतलब सर ऐसा इलेक्ट्रॉन जो न्यूक्लियस से लूजली अटैच होगा। ध्यान से, आपको मैं पीडीएफ दे दूंगा और पीडीएफ से सारा चीज नोट्स कर लेना, सारा चीज मिल जाएगा। अभी आपका पूरा पूरी ध्यान केवल समझने पे लगना है, ये कैसे समझना है, क्या होता है। मैं सच बता रहा हूं बेटा, इस सब्जेक्ट के बारे में इतना मैं कॉन्फिडेंस के बोल सकता हूं, जो लोग केवल रट्टा मार के बैठे रहते हैं, नोट्स बना बना के लिख लिख के पता नहीं कितना पेज कितना कॉपी खत्म कर देते हैं, लेकिन इसको कॉन्सेप्ट पूछ लो ना, एग्जाम में क्वेश्चन आता है छोटा सा कॉन्सेप्ट से और बोलता है सर गलती हो गया सर, चार ऑप्शन में सर भावुक होके सर ऑप्शन बी टिक कर दिए सर, ये होना चाहिए था सर। मैं फिर से बता दे रहा हूं, केवल नोट्स लिखने से अगर एग्जाम में सिलेक्शन होता ना बेटा तो नहीं होगा, केवल देखने से एग्जाम में सिलेक्शन होगा ना, नहीं होगा। आपको समझना पड़ेगा, आपको समझ के लिखना पड़ेगा। और मैं यहां पे समझाने पे फोकस कर रहा हूं क्योंकि हमारे पास लिमिटेड टाइम है। ये नोट्स मैं एज इट इज आपको दूंगा क्योंकि मुझे पता है जिस बच्चों को मैं समझाया हूं ना, वो बच्चा समझ के इसको लिखेगा भी और घर पे जाके इसको लिखना भी है। कोई भी दिक्कत हो आपके लिए हमेशा engineers wallah की टीम अवेलेबल है, आप कोई भी क्वेरीज पूछ सकते हो। Telegram channel Krishna sir PW पे कनेक्ट होकर के कभी भी कोई भी क्वेरीज हो आप आराम से पूछिएगा, बट अभी पूरा फोकस समझने पे होना चाहिए सभी बच्चों का। डन है सभी को? डन है सभी को? इतना डन है सभी को? सर थोड़ा इलेक्ट्रॉन एफिनिटी के बारे में बता दीजिए। इलेक्ट्रॉन एफिनिटी होता है इलेक्ट्रॉन को गेन करना, इलेक्ट्रॉन को लूज करना। यही बोला जाता है लोगों को जूस पिलाओ ना तो लोग डिमांड करने लगते हैं, सर मुझे बढ़िया क्वालिटी का जूस पिला दो ना सर। यही वो बच्चा है जो अभी बोला था आज का टाइम बर्बाद हो जाएगा, और देख लो इसी बच्चे का इंटरेस्ट देख लो। यस, देख रहे हो ना, ये बहुत अच्छा स्टूडेंट है, लेकिन इसके माइंड जो है ना कहीं से वॉश हो गया है, इसका माइंड जो है ना बहकावे में आ गया है, इसीलिए ये बच्चा इस तरह का कमेंट कर दिया था। यस, कभी भी किसी चीज को जज करने से पहले उसके बारे में जान लेना बेहतर है। आपको मैं सब्जेक्ट स्टार्ट भी नहीं किया और आप बोलना स्टार्ट कर दिए भाई, मतलब दो घंटे के बाद मैं क्या पढ़ाऊंगा ये तुम पहले मिनट में जज कर लिए, सब्जेक्ट का नाम लिखे तुम पहले जज कर लिए, फैकल्टी का नाम लिखे तुम पहले जज कर लिए। कहां से भाई, कहां से, अरे कहां से? ऐसे नहीं होता है बेटा। सुना सुनाई जो बातें हैं ना वो झूठा भी होता है। मैं बता रहा हूं, जो लोग तुम्हें बोला था ना तुमसे एग्जाम नहीं निकलेगा SSC JE का, मैं बोल देता हूं अगर तुम्हें उस लोगों को गलत साबित करना है ना, तुम हमारे साथ हाथ पकड़ के चलो। आज से सात दिन बाद मैं दिखाऊंगा वो बच, वो आदमी झूठा साबित होगा और तुम्हारा एग्जाम निकलेगा, तुम एग्जाम में अच्छा परफॉर्म करके आओगे। बट तुम निकालने का हिम्मत तो रखो कम से कम। उस आदमी ने बोला और मैंने बोल दिया एग्जाम थोड़ा निकल जाएगा, मेहनत तुम्हें करना पड़ेगा। मैं आपके साथ दूंगा, मैं आपको सपोर्ट करूंगा, मेरी पूरी टीम आपको साथ देगी, बट करना तो आपको पड़ेगा बेटा, इस बात को ध्यान रखिएगा। डन है सबको? डन है? चलिए आइए। तो सर ये क्या होता है? देखो मैं एक डायग्राम बना रहा हूं, यहां पे न्यूट्रॉन है, यहां पे प्रोटॉन है, ये न्यूक्लियस है भाई साहब। ये पहला सेल या पहला ऑर्बिट बोल दो, ये दूसरा, ये तीसरा। यस, अब देखो सिंपल सी बात है, दूरियां बढ़ती है, फोर्स कम ज्यादा होता है। सर कम होता है, ज्यादा नहीं होता। दूरियां बढ़ी, फोर्स घटी। यहां पे जो होगा उसके साथ न्यूक्लियस ज्यादा फोर्स लगा के रहेगा। देखो ध्यान से, जहां पे जो होगा ज्यादा फोर्स लगेगा सर, यहां पे इससे कम फोर्स लगेगा, क्योंकि ये दूरी बढ़ गई ना, देखो ना ये डिस्टेंस बढ़ गई, और दूरियां जब बढ़ी ना तो गलत फहमियां भी बढ़ गई, क्योंकि बीच में नॉइज भी आने लगा था, तीसरे भी आ गए थे, दो के बीच में तीसरा आता है ना तो फिर तीसरा बहुत कुछ उठा के लेके जाता है, इस बात को याद रखना। यस, ये ये फिर देखो क्या और डिस्टेंस बढ़ गया, ये देखो ध्यान से, यहाँ का जो इलेक्ट्रॉन है इस पे और कम फोर्स लगा रहा है। यस, ये जो बाहर वाला इलेक्ट्रॉन है ना, ये ये बाहर वाला इलेक्ट्रॉन, इसमें जो इलेक्ट्रॉन होगा ना यही बनेगा फ्री इलेक्ट्रॉन भाई, यही बनेगा फ्री इलेक्ट्रॉन, ये यही होगा फ्री इलेक्ट्रॉन। देखो ध्यान से, यही होगा फ्री इलेक्ट्रॉन आपका, दिख रहा है सभी को। तो ये सब क्या है, ये सभी इलेक्ट्रॉन है, ये सभी इलेक्ट्रॉन है, लेकिन इस पे फोर्स ज्यादा लग रहा है सर। इसको अगर बाहर जाना होगा ना तो ज्यादा एफर्ट लगाना पड़ेगा, इसको बाहर जाना होगा ना तो ज्यादा एफर्ट लगाना पड़ेगा, बट इसको बाहर जाना होगा ना चुपके से निकल जाएगा, समझ रहे हो। तो ये क्या हो जाएगा फ्री इलेक्ट्रॉन, और यही चीज लिखा गया, the valence electron which are loosely attached to the nucleus are known as the free electron. समझ में आ रहा है सभी को, क्योंकि ये वर्ड बार बार यूज करेंगे, ये वर्ड क्वेश्चन में लिखा रहता है, आप इसको इग्नोर करते हो, ऑप्शन टिक करते हो, गलत हो जाता है।
इसीलिए मैं यही हर एक पॉइंट पे बात कर रहा हूं, इस बात का ध्यान रखना सभी लोग। डन है सभी को? चलिए अब आते हैं आगे। अब देखो ध्यान से, सर आपने बोल दिया free electron, yes yes yes, आपने बोला बैलेंस इलेक्ट्रॉन, यस। तो वैलेंस इलेक्ट्रॉन के आधार पे हम मटेरियल को तीन पार्ट में क्लासिफाई किए। किसके बिहाफ पे? वैलेंस इलेक्ट्रॉन के बिहाफ पे, यस। एक तो है कंडक्टर, देखो ध्यान से, एक तो है कंडक्टर, एक क्या है इंसुलेटर, एक क्या है semiconductor. और तुम देखो जहां पे मैं बैलेंस इलेक्ट्रॉन लिखा हूं, इसके नीचे मैं एक छोटा सा बॉक्स लिखा हूं, और बॉक्स में यह लिखा हूं अगर बैलेंस इलेक्ट्रॉन चार से कम होगा, ध्यान से ध्यान से सुनना, यहां पे बैलेंस इलेक्ट्रॉन, सबको लग रहा है सर पीपीटी से पढ़ाएंगे क्या, तो एक सुनते हैं पीपीटी गैंग वाले भी लोग हैं <laughs> कोई तो यहां पे तो नहीं हो ना पीपीटी गैंग वाले, क्योंकि बेटा अपना तो अपना तरीका होता है। मैं कहीं से भी पढ़ाऊं, मेरा मोटिव है बच्चों के दिमाग पे जाके खेलना, बस दिमाग में चीजें को रख देंगे, फिर जाओ एग्जाम में आराम से, कोई दिक्कत नहीं। ओके, ये क्या है? Valence electron less than three, yes क्या होगा? Valence electron less than three जो होगा, sorry less than four, less than four. अब देखो ध्यान से, मैं तुम्हें पूरा पीरियोडिक टेबल का भ्रमण करने वाला हूं। अभी पीरियोडिक टेबल सामने रख दूंगा, बताऊंगा, बताओ कंडक्टर, इंसुलेटर, semiconductor कौन सा होगा। बस थोड़ा सा इंतजार कीजिए, थोड़ा सा इंतजार कीजिए। यस, कितना? वैलेंस इलेक्ट्रॉन लेस देन फोर जो होगा वो कंडक्टर हो जाएगा। ठीक है सर, तो सर शॉर्ट में ही लिखते हैं सर, यहाँ पे, यहाँ पे क्या हो जाएगा? वैलेंस इलेक्ट्रॉन, देखो ध्यान से, वैलेंस इलेक्ट्रॉन क्या होगा? इक्वल टू फोर हो जाएगा। तो ये सॉरी इक्वल टू नहीं sir, greater than, greater than four जो हो जाएगा तो ये क्या हो जाएगा? ये हो जाएगा इंसुलेटर। यस, ये कितना हो जाएगा? ये अगर वैलेंस इलेक्ट्रॉन क्या, वैलेंस इलेक्ट्रॉन, वैलेंस इलेक्ट्रॉन क्या हो जाएगा? इक्वल टू फोर हो जाएगा, तो ये हो जाएगा semiconductor. सर एग्जाम्पल दो, ऐसे काम नहीं चलेगा, केवल बोलने से नहीं काम होता है। यस एग्जाम्पल दो सर, इसमें भी एग्जाम्पल दो सर, हमको कुछ नहीं समझ में आ रहा है, इसमें भी एग्जाम्पल दो सर। तो इसमें लिख लो ना एल्युमिनियम, अच्छा जी एल्युमिनियम, कॉपर, अरे बहुत सारा है, जिसके पास चार से कम है ना सब है। सर सोडियम, अच्छा जी, सर मैग्नीशियम, अच्छा जी। देखो ध्यान से, ये सब के सब क्या ईटीसी कर दो, ये सब के सब क्या है? कंडक्टर है बाबू भैया। देखो ध्यान से, आ रहा है समझ। इसके बाद देखो इंसुलेटर का बात करेंगे सर, माइका, यस सर। इसके बाद सर पीरियोडिक टेबल में आओ सर, ये देखो ध्यान से <laughs> देखो ध्यान से, ये क्या लिखा है? एक्स। तुम्हारा वाला एक्स का बात नहीं कर रहा हूं, ये है एक्स। माना कि फादर का एज एक्स है, वो वाला एक्स है, तुम्हारा एक्स नहीं है ये। ये क्या है? एक्स। ये हर जगह एक्स, हाँ हर जगह एक्स। ये जो दिख रहा है एक इलेक्ट्रॉन, मतलब इसके आउटर मोस्ट ऑर्बिट में एक इलेक्ट्रॉन होता है। ये क्या है? दो, इसके आउटर मोस्ट ऑर्बिट में दो इलेक्ट्रॉन, उठा लो सब कंडक्टर है। ये क्या है? दो सर, इसके आउटर मोस्ट ऑर्बिट में यहां से लेकर यहां तक जितना भी है ना, सबके आउटर मोस्ट ऑर्बिट में दो इलेक्ट्रॉन। यहां सर तीन इलेक्ट्रॉन, यस। यहां सर चार इलेक्ट्रॉन, देखो इसी में है सिलिकॉन जर्मेनियम, बहुत काम का है। कार्बन सर नहीं सर ये काम का नहीं है। ये देखो यहाँ पे कितना है? पांच, ये पांच वाला है। ये छह, ये छह वाला है सर। ये सात, ये सात वाला है सर। ये आठ, ये आठ वाला है सर। ये देखो दो, ये सब दो वाला है। समझ में आ रहा है? उठा के कोई भी देख लो मेटल हो जाएगा चार से कम वाला, चार से अधिक वाला देखोगे सबके सब इंसुलेटर हो जाएगा। यस सर चार वाला, ये ये देखो चार वाला, ये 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 देखो, ये ये दिख रहा है सभी को? यस सर। इसमें कौन सा ज्यादा काम का है? ज्यादा काम का कौन सा है? ये दोनों, ये दोनों, ये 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 पूरे basic electronics में जो है ना, ये पूरे basic electronics में आप केवल और केवल इसके बारे में बात करने वाले हैं। देखो ध्यान से, पूरा डिटेल में बताने वाला हूं क्या ये सिलिकॉन क्या होता है और ये जर्मेनियम क्या होता है। इतना ज्यादा इंपॉर्टेंट है बेटा, देखो ध्यान से, पूरा basic electronics में इसी का जलवा है, सिलिकॉन और जर्मेनियम के बारे में। देखो ध्यान से, दिख रहा है सभी को? ये सब पता है तुम्हें? ये सब नहीं पता, ये याद कैसे करेंगे? ये सब याद नहीं करना, बस समझ लेना है, क्योंकि एक बैलेंस इलेक्ट्रॉन आएगा आपसे। यहां पे क्या लिखूं? यहां पे लिख दो सिलिकॉन, यहां पे लिख दो क्या? जर्मेनियम, ईटीसी कर दो, ऐसे ही ईटीसी कर दो यहां पे भी, बाकी तो पता ही है, लिख दी दिया हूं सारी चीजें, नोट कर लीजिए सभी लोग। यहां तक क्लियर है सभी को? जल्दी से बता दीजिए, यहां तक क्लियर है? अमित रावत बोल रहे हैं सर इलेक्ट्रॉन्स पर निगेटिव चार्ज है एंड न्यूक्लियस पर पॉजिटिव चार्ज है, तो दोनों अट्रैक्ट क्यों नहीं होता है? सही बात है यार, गुड क्वेश्चन। कौन बताएगा इसका आंसर? हाँ जी, सही बात है यार, इलेक्ट्रॉन पे नेगेटिव चार्ज है, प्रोटॉन पे पॉजिटिव चार्ज है, तो अट्रैक्ट क्यों नहीं होता है? हाँ जी, कोई बताएगा इसका आंसर? गुड क्वेश्चन है, बेहतरीन क्वेश्चन। आ जाओ आ जाओ इधर आ जाओ आ जाओ आ जाओ आ जाओ, कहाँ गए कहाँ गए? ये ये देखो, देखो बेटा, ये जो इलेक्ट्रॉन है ना और ये जो प्रोटॉन है, प्रोटॉन पे पॉजिटिव चार्ज इक्वल, इलेक्ट्रॉन पे नेगेटिव चार्ज इक्वल, जितना इस पे उतना इस पे, और न्यूट्रॉन पे कोई चार्ज नहीं होता है सर। अब देखो ये दोनों अट्रैक्ट क्यों नहीं हो जाता है सर, ये दोनों इसमें क्यों नहीं चला जाता है? तो देखो बेटा, ये जो है ना ये घूमता रहता है, और जब तुम एक सर्कुलर पाथ पे घूमते हो ना तो बाहर की तरफ एक सेंट्रीफ्यूगल फोर्स काम करता है। अगर आपने सर्कुलर मोशन पढ़ा होगा तो आपको थोड़ा बहुत आइडिया होगा, नहीं तो सुनना मेरी बात। यस, जब तुम किसी भी सर्कुलर पाथ पे घूमते हो, जैसे ऐसे रस्सी को घुमा देना, एक ईंट बांध देना रस्सी में और इसको ऐसे सर्कुलर पाथ से घुमा देना, घुमाओगे ना तो लगेगा बाहर की तरफ एक फोर्स लग रहा है। ये जो फोर्स लगता है ना, इसको बोलते हैं सेंट्रीफ्यूगल फोर्स बोलते हैं। यस, कितना होता है अगर आर डिस्टेंस पे है और एम उसका मास है और वी वेलोसिटी से अगर घूम रहा है तो ये होता है M B square by R. कितना होता है? M B square by R होता है सेंट्रीफ्यूगल फोर्स। यस, ये बाहर की तरफ लग रहा है, इस पे अगर बात करूं तो ये बाहर की तरफ ऐसे लग रहा है। देखो ध्यान से, समझना बात से, बहुत बेहतरीन क्वेश्चन है। यस, ये कितना लगता है? ये लगता है M B square by R, सारे ऑब्जेक्ट पे, क्योंकि सारे घूम रहा है, सारे इलेक्ट्रॉन घूमता जा रहा है, घूमता जा रहा है, घूमता जा रहा है, तो इसके तरफ एक और फोर्स लगेगा ना, क्योंकि चार्ज है और दो अपोजिट चार्ज के बीच में एक फोर्स लगता है जिसको बोलते हैं फोर्स ऑफ अट्रैक्शन या force of repulsion, that is the Coulomb's force. क्या होता है बेटा? ये होता है एफ बराबर कितना, K Q one Q two by R square. अरे पता है क्या? और ये दोनों एक दूसरे को बैलेंस करके रखता है। जब ये रुक घूमना बंद कर देगा ना, ये इसमें चला जाएगा और ज्यों ही ये इसमें चला जाएगा ब्लास्ट हो जाएगा, गया गेम ओवर, फिर गेम ओवर, फिर गेम ओवर। यस, इसीलिए ये घूम रहा है, इसीलिए मैं बोलता हूं तुम चलते रहो, तुम चलते रहो, तुम चलते रहो, मंजिल मिल जाएगी। तुम रुकोगे ब्लास्ट हो जाएगा। यस, इसी तरह से ब्लास्ट हो जाएगा। क्लियर हो गया सबको बेटा? क्लियर हो गया क्या? अरे जल्दी से बताओगे तुम लोग, डन है सभी को? एक बार जल्दी से कमेंट बॉक्स में दिल की बौछार होनी चाहिए। बेहतरीन सा कॉन्सेप्ट है, इतना ही समझ के रखना है आपको, ज्यादा डिटेल में नहीं जाना है। चलिए आइए, इधर आ जाओ बेटा, इधर आ जाओ। इधर कहां थे सर हम लोग? यहां पे आ गए थे सर। यस, अब देखो ध्यान से, एनर्जी बैंड क्या होता है सर? हाँ जी, एनर्जी बैंड पे आ गए, बहुत सही बात यार। देखो सारे टर्म के बारे में बात कर रहे हैं हम और एक एक टर्म यहाँ पे यूज करने वाले हैं अपन लोग। यस, ये देखो ध्यान से, ये क्या है सर? एनर्जी बैंड क्या होता है सर? सिंपल सी बात है, देखो ये सब जानते हो, सब पढ़ते हो, लेकिन एग्जैक्ट आइडिया नहीं रहता, इसलिए मैं पहले इसके बारे में चर्चा कर रहा हूं, फिर इंटर कर जाऊंगा सब्जेक्ट में। Energy band is the range of energy possessed by electron of the same orbit in a solid. Range of energy जो होता है किसी भी इलेक्ट्रॉन का किसी भी ऑर्बिट में, इसका रेंज ऑफ जो एनर्जी होगा ना, मतलब एनर्जी का जो रेंज होगा उसी को क्या बोलते हैं? एनर्जी बैंड बोला जाता है, उसी को बोल दिया। जैसे देखो यहाँ पे क्या है, ये एनर्जी लेवल है, वन एटम है, अलग अलग है तो ये एनर्जी लेवल हो गया। टू एटम है, दो दो दिख रहा है तुम्हें, यस, तीन एटम है, तीन तीन दिख रहा है, मैनी एटम है, बहुत सारा है, तो इसको क्या बोल देंगे? ये है एनर्जी का बैंड। ये क्या है? एनर्जी का बैंड। ये क्या है? एनर्जी का बैंड। मतलब बहुत सारे रेंज ऑफ एनर्जी यहाँ पे अवेलेबल है। यस, अब बात आती है यहाँ पे क्या सर, आपको एक बात पता है, हम केवल पढ़ते हैं एनर्जी बैंड, और एनर्जी बैंड में हम पढ़ते हैं क्या? फॉरबिडन एनर्जी गैप पढ़ते हैं सर। हमको यह बता दिया जाता है सर, एनर्जी गैप की जब बात की जाती है, मैं ही बताता हूं तुम्हें, यस, और मैं अभी भी बताऊंगा। यस, जब बात करते हैं ना सर एनर्जी गैप का, तो मुझे बता दिया जा, जाता है ये जो ये जो एनर्जी गैप है ना, ये वैलेंस बैंड और कंडक्शन बैंड के बीच का जो गैप होता है, यही तो यही तो पढ़े हो ना, यस, ये वैलेंस बैंड और कंडक्शन बैंड के बीच का जो गैप होता है ना, ये गैप दिख रहा है तुम्हें, इसी को बोल दिया जाता है एनर्जी गैप या energy band gap. But sir ये होता क्या है सर?
सर आपने एटॉमिक स्ट्रक्चर पढ़ा दिया, आपने सेल पढ़ा दिया, आपने ऑर्बिट पढ़ा दिया, और मैं सच बता रहा हूं ये बहुत सारे टीचर को ये वेन डायग्राम सही से क्लियर नहीं होता। यस, मैं बहुत सारे लोगों के बारे में देखा हूं, बहुत सारे लोगों का लेक्चर देखा हूं, पता नहीं लोग कैसे बोल देते हैं ऐसा होता है ऐसा होता है। अगर आपको कोई चीज़ नहीं आता है तो टाइम ले लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। हम नहीं बोलते हैं जो हर चीज़ हर इंसान को आएगा, बिल्कुल भी नहीं। मुझे भी बहुत सारी चीज़ें नहीं आती है। मैं आपसे जब आप पूछते हो, जब नहीं आती तो मैं आपसे टाइम ले लेता हूं, फिर मैं बताता हूं बच्चे ये सही चीज़ होता है। बट लोग गलत चीज़ बता देते हैं, बुरा लगता है यार। आप हम पे ट्रस्ट करके आए हो, अगर मैं गलत चीज पढ़ा दूं आपको, गलतियां हो जाए अलग बात है, मैं उसके लिए सॉरी मांगूंगा, नेक्स्ट दिन उसको करेक्ट करूंगा। लेकिन अगर आप गलत पढ़ाते हो ना और ऊपर से आप बोलते हो अपने आप को जो I am legend, तो लगता है यार मतलब सॉरी यार, ऐसा नहीं करना चाहिए, आप गलत कर रहे हो। और भगवान ऊपर वाला सब देख रहा है, एक दिन सबका न्याय होगा, इस बात को ध्यान रखिएगा। तो सर ये क्या होता है सर एनर्जी क्या? अब देखना बेटा ध्यान से, ध्यान से देखना, मैं आपको वो चीज बता रहा हूं ना जो आपने आज तक देखा ही नहीं होगा। यस, अच्छा ऐसा क्या सर? हाँ ऐसा ही चीज बताऊंगा मैं आपको। ये देखो क्या, यह है एनर्जी लेवल, ऐसे लिख रहा हूं मैं। अच्छा सर ऐसे लिखोगे क्या? यस, एनर्जी लेवल का बात कर रहा हूं। यह है एनर्जी लेवल, ये बहुत सारे एनर्जी लेवल। यस, जैसे मान लो ये पहला सेल हुआ, देखना ध्यान से, ये क्या हो गया, ये पहला सेल हो गया, ऐसे दिखा रहा हूं, रुको ध्यान से, ऐसे ये हो गया पहला सेल, देखना ध्यान से देखना बेटा, ये पहला सेल हो गया, यस, ये दूसरा सेल हो गया। अब देखो यही सेल है, कौन सा वाला सेल है, देखो ध्यान से, ये वाला सेल है। ये जो तुम यहां पे देखे थे ना बेटा, यहां पे सर्कुलर टाइप का था, हम ग्राफ बना रहे हैं तो ग्राफ में इसी को लीनियर बना रहे हैं। ये पहला सेल है, जैसे ये पहला सेल है, ये दूसरा सेल है, ये तीसरा सेल, ये चौथा सेल, ऐसे ही जा रहा है। ये वही सेल मैं ड्रॉ कर रहा हूं ग्राफिकल फॉर्म में, देखो ध्यान से, यही सेल मैं यहाँ पे ड्रॉ कर रहा हूं, कुछ अलग चीज नहीं है। ये क्या है, ये एन बराबर वन, ये है एन बराबर टू, ऐसे ही ये एन बराबर थ्री है मान लेते हैं, यस। और ये लास्ट वाला है, ये क्या है, ये है लास्ट वाला, ये समझ लो लास्ट वाला है, ये है लास्ट वाला, यस। देखो ध्यान से, ये है एन बराबर वन, ये एन बराबर टू, ये एन बराबर थ्री, और ये है लास्ट, लास्ट ऑर्बिट, यस, जिसको आप प्यार से बोलते हैं आउटर मोस्ट ऑर्बिट, यस। क्या बोलते हैं इसको प्यार से? आउटर मोस्ट ऑर्बिट। ध्यान से समझना बेटा, ये वो चीज है ना जो सबको पता नहीं होता। ध्यान से सब बताएंगे बेटा, टेम्परेचर इंक्रीज करने पे क्या होता है सब बताएंगे। प्लीज थोड़ा सा टाइम दीजिए बेटा राहुल, प्लीज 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 थोड़ा सा टाइम दीजिए, मैं सब बताऊंगा आपको, यस। अब देखो ध्यान से, एक्चुअली में बेटा ये जो दिख रहा है ना तुम्हें, ये पहला सेल, दूसरा सेल, तीसरा सेल, लास्ट सेल, ये जो दिखता जा रहा है ना, दिखता जा, जा, जा रहा है ना, यही सारी चीजों को कंबाइन कर दिया जाता है। क्योंकि देखो इसका क्या है, कुछ ना कुछ एनर्जी होगा, इसमें कुछ ना कुछ इलेक्ट्रॉन होगा, इसमें भी कुछ ना कुछ इलेक्ट्रॉन होगा, इसमें भी कुछ ना कुछ इलेक्ट्रॉन होगा, इसमें भी कुछ ना कुछ इलेक्ट्रॉन होगा, यस।
अब ये सब में जो इलेक्ट्रॉन होता है ना, सारे सेल में होता है, इसमें इलेक्ट्रॉन, इसमें इलेक्ट्रॉन, इसमें इलेक्ट्रॉन, इसमें इलेक्ट्रॉन, यस। और जब हम बात करते हैं जो ये कंडक्शन में जाएगा, इसका इलेक्ट्रॉन करंट फ्लो कराने में पार्टिसिपेट करेगा। जैसे मान लो एग्जांपल के लिए मैं बोल दूं सिलिकॉन, मान लो मैं बोल दूं जर्मेनियम, यस, अपन लोग semiconductor के बारे में पढ़ रहे हैं क्योंकि हम semiconductor physics पढ़ रहे हैं, तो हम इसके बारे में बात करेंगे, इसके बारे में बात करेंगे। तो इसका कितना होता है 14, तो क्या बोलते हैं 2 8 4, यही बोलते हैं। इसका होता है कितना 2 8, फिर कितना होता है 18 होता है, फिर 4 होता है, यही तो होता है। देखो इसमें 2 इलेक्ट्रॉन, यस सर, इसमें कितना 8 इलेक्ट्रॉन, यस सर, इसमें कितना 18 इलेक्ट्रॉन, यस सर, इसमें कितना 4 इलेक्ट्रॉन, यही तो होगा। देखो यही होगा। अब सर ये हो गया। अब ये लास्ट वाला है ना बेटा, और ये लास्ट से लेके शुरू से लेके ये सबको मिला करके ना ऑलमोस्ट, देखो ध्यान से, ये सबको मिला देते हैं, ये सबको मिला देते हैं, और ये क्या है, रेंज ऑफ एनर्जी है, ये क्या है, रेंज ऑफ एनर्जी लेवल है, यस। इस सबको मिला करके हम बोल देते हैं क्या, ये हो गया क्या, ये सब के सब क्या मिलके हो गया, देखो ये सब के सब मिलके हो गया क्या, इस सबको मिला के बोल देते हैं ये हो गया क्या, बैलेंस बैंड। देखो ध्यान से, इसी को बोल देते हैं क्या, सबको मिला के बोल देते हैं बैलेंस बैंड। देखो ध्यान से, दिख रहा है। अब जब ये दिख रहा है सभी को बैलेंस में, तो बीच में ही लिख देते हैं बैलेंस बैंड, कोई दिक्कत थोड़ी ना है, कोई दिक्कत थोड़ी ना है बैलेंस बैंड लिखने में, यस। अब ये एक बाहर में तो होगा एनर्जी लेवल, ये एनर्जी लेवल है, ये बढ़ेगा बढ़ेगा बढ़ेगा, यस। मान लो एक यहाँ पे भी एनर्जी लेवल वाला कोई ना कोई होगा, कुछ ना कुछ तो होगा ना सर। ये, ये मान लो क्या एक एनर्जी लेवल है, यस। अब यहां से कूद के जाएगा, मतलब इलेक्ट्रॉन क्या जाता है, इलेक्ट्रॉन का मेन मोटिव क्या है, तुम्हारा मेन मोटिव क्या है सर, एक सर नौकरी दिला दो सर, सरकारी नौकरी सर, सर एक JE सर, बस एक JE सर, SSC JE में एक कोई डिपार्टमेंट मिल जाए सर, मजा आ जाएगा सर। हर इलेक्ट्रॉन का मोटिव यही होता है सर, मैं करंट फ्लो करवाने में पार्टिसिपेट कर लूं, यस। तो यहां से जो इलेक्ट्रॉन है ना, ये कूद के यहां से यहां जाएगा, ये कूद के यहां से यहां जाएगा, ये कूद के यहां से यहां, कब, जब या तो हम टेम्परेचर बढ़ाएंगे तब, या फिर एक्सटर्नल इलेक्ट्रिक फील्ड बढ़ाएंगे तब, ये दोनों चीज का सहारा लेता है। और इलेक्ट्रॉन यहां से यहां कूद के जब जाता है ना, तो ये क्या है, इसी को बोल देते हैं कंडक्शन बैंड। देखो ध्यान से, कंडक्शन बैंड। और इसके बीच का जो ये गैप होता है ना, ध्यान से सुनना, क्या इसके बीच का जो ये गैप होता है ना बेटा, इसी को बोल दिया जाता है क्या, फॉरबिडन एनर्जी गैप। देखो ध्यान से, क्या बोला जाता है, forbidden energy gap, energy gap, या इसी को बोल देते हैं क्या, बैंड गैप भी बोलते हैं। देखो ध्यान से, देखो मगर ध्यान से देखो, नोट करो फटाफट से, ध्यान से देखना, ध्यान से। ये वैसा चीज है ना बेटा, केमिस्ट्री 9th से 10th और इसके बाद डिप्लोमा में इंटर करते हुए बीटेक करके JE बना देंगे। बस ध्यान से देखते रहना, ध्यान से देखते रहना, यस। अब हम सब बात करेंगे इजी, ये सब तो पता ही है बेटा राहुल। ये नोट करो फटाफट से, फटाफट से नोट करेंगे सभी लोग, यहां तक, यहां तक ध्यान से नोट करेंगे सभी लोग।
ध्यान से ध्यान से देखते जाएंगे सभी लोग, नोट करेंगे फटाफट। यहां तक क्लियर है, कोई दिक्कत कोई परेशानी? जल्दी से बता दो फटाफट। एक घंटा का शो हो चुका है, हो सकता है बहुत सारे लोगों को पता ही नहीं चला सर एक घंटा कैसे हो गया, सर एक घंटा कैसे खत्म कर दिए भाई, एक घंटा हो गया क्या? हाँ सर एक घंटा तो हो गया सर। अब सर आप ये बता रहे हो तो हमको ये क्वेश्चन ये बताओ, एसएससी में क्वेश्चन पूछता है, क्या पूछता है एसएससी में क्वेश्चन ये बताओ, क्या इन semiconductor, ध्यान से सुनना, इन semiconductor, अच्छा जी, इन semiconductor इसको क्या बोलते हैं? इसको बोला जाता है अर्धचालक, हिंदी में बोलते हैं अर्धचालक, मतलब आधा चालक है आधा कुचालक है, नहीं सुचालक कुचालक, यस यस। इसमें वैलेंस बैंड जो होता है ना, इसमें जो वैलेंस बैंड होता है ये कैसा होता है? पार्शियली फील्ड होता है या पार्शियली फील्ड नहीं होता है? यस, इस टर्म में बात कर रहा हूं। यहां जो कंडक्शन बैंड होता है ना वो कैसा होता है, जल्दी से बताइए। ये तो बात हो गया semiconductor को, यहां से SSC JE क्वेश्चन पूछता है। यहां पे क्या इन कंडक्टर में भी बात करूंगा, इंसुलेटर में नहीं बात करूंगा, कंडक्टर और इसमें बात करूंगा बस। इसमें बता दो वैलेंस बैंड कैसा रहेगा भाई, जल्दी से कमेंट बॉक्स में आना चाहिए आंसर सबका। यस, इसमें कंडक इसमें कंडक्शन बैंड कैसा होगा जल्दी से। और टेम्परेचर वेम्परेचर बढ़ने वाला टेंशन मत लो, मैं टेम्परेचर के साथ तो खेलूंगा, टेम्परेचर के साथ बिल्कुल खेलने वाले हैं अपन लोग, मजा ही आ जाएगा सबको। ओके, कोई दिक्कत नहीं बेटा, न्यू स्टूडेंट ओल्ड स्टूडेंट आपको कुछ नहीं करना है, आपको शाम आठ बजे इस सेशन को ज्वाइन कर लेना है और आज से आप इतिहास रचने जा रहे हो, बट आपको ध्यान से इतिहास रचने के लिए मेहनत करते जाना है, ध्यान से अपने टाइम को, अपने कॉन्सेप्ट को बिल्ड करते जाना है। इतिहास तो अपने आप रच दोगे बेटा। यस यस, जल्दी से बताएंगे सभी लोग, जल्दी से जल्दी से बताएंगे। तो ये जो semiconductor है, और ये सब बात कहां चल रहा है, ये सब बात जब कुछ नहीं मेंशन हो तो समझ लेना ये सब रूम टेम्परेचर का बात चल रहा है, ये सब कहीं और नहीं पता चल रहा है। यस, तो अगर पूछेगा तुमसे क्या होता है बता दो valence band conduction band semiconductor में, तो बोलना ये भी पार्शियली फील्ड होता है। क्या ये भी पार्शियली फील्ड होता है? यस यस, और ये भी क्या होता है, ये भी पार्शियली फील्ड होता है। देखो ध्यान से, आगे और भी क्लियर करेंगे, टेंशन मत लो, अभी बस लिखते जाओ। मेरे माइंड में जो चीजें आ रहा है ना, अभी जो मैं बता रहा हूं बस दिखाता जा रहा हूं मैं आपको। क्या है, ये भी पार्शियली फील्ड है, ये भी पार्शियली फील्ड है, दोनों चीज लिख लो जल्दी जल्दी फटाफट से। यस सर, अगर यही बात किया जाएगा लो टेम्परेचर पे तब जल्दी से बात करो। ये तो सर हाई रूम टेम्परेचर पे बात कर ले, अगर मान लो एग्जाम में पूछ लिया लो टेम्परेचर पे, यस, क्योंकि semiconductor पे कहीं भी पूछ सकता है बेटा, एट लो टेम्परेचर पे अगर पूछ लिया तो खत्म, गेम ओवर। <laughs> नहीं भाई, गेम कैसे ओवर होने देंगे तुम्हारा। <laughs> ये क्या हो जाएगा, कंडक्शन बैंड। आप ये बताओ पहले, जो semiconductor होता है ये लो टेम्परेचर पे कैसे बिहेव करता है, इंसुलेटर की तरह। तो यहाँ पे जो सिचुएशन बताऊँगा ना, ये जस्ट इंसुलेटर वाला चीज होगा। और जब रूम टेम्परेचर का बात करेंगे, 300 डिग्री केल्विन का बात करेंगे, तो एक semiconductor बिहेव करता है कंडक्टर की तरह। कैसा बिहेव करता है, कंडक्टर की तरह। चलो यहाँ पे आओ sir, at low temperature valence band क्या होगा, पार्शली फिल्ड होगा, पार्शली फिल्ड होगा या फुल्ली एम्प्टी होगा। सर जल्दी से बताएँगे सभी लोग, सभी लोग बताएँगे, जल्दी से जल्दी से बताएँगे सभी लोग। कैसा होगा बेटा बैलेंस बैंड बता दो, कंडक्शन बैंड बता दो, जल्दी जल्दी फटाफट से बताएँगे सभी लोग। क्या होगा, क्या होगा? अरे बता नहीं रहे हो यार तुम लोग। Valence band partially empty, conduction band partially filled. Okay Suraj बता रहे हैं, और कोई बता रहे हैं क्या? Valence band fully filled, conduction band fully empty, yes. और कोई बता रहे हैं क्या? जल्दी से बताओ फटाफट से। देखो लिखो, जो बैलेंस बैंड होगा ना बेटा, जो बैलेंस बैंड होगा ये कंप्लीटली फिल्ड होगा, यस, कंप्लीटली भरा हुआ होगा, यस। और ये क्या होगा, ये होगा कंप्लीटली एम्प्टी। देखो ध्यान से, यस, देखो ध्यान से, नोट कर लीजिए फटाफट से। डन है सभी को, सभी को इतना डन है, इतना डन है, जल्दी से बताओ फटाफट से। Done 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 done, yes, ये क्लियर। सर इसमें क्या होगा, ये भी होगा पार्शियली फिल्ड, देखो ना, ये भी होगा पार्शियली फिल्ड, और ये भी क्या होगा, ये भी होगा पार्शियली फिल्ड। रूम टेम्परेचर पे बात कर रहा हूँ, इसमें पार्शियली फिल्ड होगा, यस, डन। तो ये तो हो गया सर, ये semiconductor दोनों पे बता दिया मैं आपको, देखो ध्यान से, semiconductor यहाँ पे ही बता दिया, दिस इज द क्या रूम टेम्परेचर, मतलब 300 डिग्री केल्विन का बात कर रहा हूँ भाई साहब। ये कहाँ बात कर रहा हूँ, ये बात कर रहा हूँ 0 डिग्री केल्विन, जिसको आप प्यार से बोलते हो एब्सोल्यूट टेम्परेचर। या देखो ध्यान से, क्वेश्चन पूछता है, कंफ्यूज मत करना, देखो ध्यान से, क्लियर है, डन है सभी को। चलिए अभी ओवरलैप का बात करेंगे, टेंशन मत लो, ये मेरे माइंड में जस्ट आया इसको बताते हुए, इसलिए मैंने आपको बता दिया, अभी आगे बताएँगे सब कुछ, टेंशन मत लो। अब आती है बात सर एनर्जी गैप क्या होता है सर, अगर मुझसे डेफिनेशन पूछ लेगा, अब क्या पूछेगा एनर्जी गैप का डेफिनेशन। एनर्जी गैप यही तो है, ये क्या है? ये बहुत सारा एनर्जी लेवल है। अब वैलेंस बैंड का जो एनर्जी लेवल होता है इसका नाम दे दो क्या, ईसी बोल दो। Yes, this is the highest energy level of valence band. ये कंडक्शन बैंड है, ये है कंडक्शन बैंड, यस, इसका एनर्जी लेवल क्या है, ईसी बोल दो, यस, और ये क्या ईबी बोल दो, सॉरी यहाँ पे दोनों ईसी नहीं, इसको ईबी बोल दो, यस, क्या ईबी बोल दो, यस। तो ये क्या है, ये highest energy level of valence band, that is the EB, lowest energy level of conduction band, that is the EC. यहाँ के इसके बीच में भी बहुत सारे एनर्जी लेवल होगा, इसके बीच में भी ऐसे नहीं एक ही एनर्जी लेवल है, इसके बीच में बहुत सारे रेंज का एनर्जी लेवल होगा, बहुत सारे रेंज का एनर्जी लेवल होगा, यस। उसमें जो लोएस्ट वाला होगा उसका नाम ईसी दे दिया ईबी। तो इसके बीच का जो गैप है उसी को क्या बोलते हैं, फॉरबिडन एनर्जी गैप या बैंड गैप बोलते हैं। यही चीज मैं डेफिनेशन में लिखा हूं, देखो ध्यान से, डेफिनेशन में क्या लिखा हूं, कुछ अलग नहीं लिखा हूं। क्या लिखा हूं मैं, energy gap is the distance between lowest energy level of conduction band and highest energy level of valence band is called energy band gap. ऊर्जा अंतराल जो है, ऊर्जा अंतराल लिखना बेटा यहां पे, ऊर्जा अंतराल जो है बैंड के न्यूनतम ऊर्जा स्तर और बैलेंस के उच्चतम ऊर्जा स्तर के बीच की दूरी को कहा जाता है ऊर्जा अंतराल। देखो ध्यान से, डन है सभी को, डन है, कोई दिक्कत कोई परेशानी यहां तक? यस सर। लेकिन बैलेंस बैंड तो एक सॉलिड के अंदर present million of outer most orbit के इलेक्ट्रॉन के कारण फ्लो होता है, लेकिन आपने सब ऑर्बिट के इलेक्ट्रॉन को एनर्जी लेवल मिला के बैलेंस बैंड दिखाया। यस, अभी आगे पता चलेगा बेटा कमल, बस wait and watch, wait and watch, आपकी क्वेरीज अपने आप रिजॉल्व हो जाएगी। Wait and watch, yes, clear हो जाएगा, सारा चीजें क्लियर हो जाएगा। डन है सभी को? आइए इधर, इसको हम मैथमेटिकली देखो कैसे लिख सकते हैं। We can write, we can write mathematically, mathematically क्या लिख सकते हैं हम इसको, इसको मैथमेटिकली क्या लिख सकते हैं, जो ईजी होता है ये क्या होता है, ईसी माइनस ईवी, दो के बीच का डिफरेंस दिखा रहे हैं हम, तो दो के बीच का डिफरेंस कैसे दिखाएंगे, ईसी माइनस ईवी दिखाएंगे। देखो ध्यान से, यही तो होगा। ये क्या है, कंडक्शन बैंड और बैलेंस बैंड के बीच के डिफरेंस को क्या बोलेंगे, एनर्जी बैंड गैप बोलेंगे। That's it, clear. चलिए अब आइए आगे, अब और क्या क्या होता है सर ये। अब कोई बोलेगा सर इसका सर थोड़ा बैंड डायग्राम सही से बना दीजिए सर, ये देखो ध्यान से, इसको अगर और सही से बनाना चाहोगे तो बैंड डायग्राम ऐसे बना लो, देखो ध्यान से, क्योंकि यहां से भी एक डेफिनेशन मैं बताऊंगा तुम्हें। ये अब देखो ध्यान से, यहां पे बना दो क्या, ये दिख रहा है? हाँ सर दिख तो रहा है सर, बहुत अच्छे से दिख रहा है सर, आप दिखाओगे और दिखेगा नहीं ऐसा कैसे हो सकता है। ये क्या है बेटा, ये है अपना वैलेंस बैंड। देखो ध्यान से, ये क्या है अपना, ये है वैलेंस बैंड। यस, अब देखो रफली में ऐसे ही बात करते हैं सीधा सीधी, इसको जूम करेंगे तब वो सारी चीजें पुराना चीजें हो जाएगा। ये क्या है, ये है अपना कंडक्शन बैंड। देखो ध्यान से, ये क्या है, ये है कंडक्शन बैंड। यस, और जब ये कंडक्शन बैंड है भाई तो देखो ध्यान से, इसके बीच का डिफरेंस तो यही होगा। यस, ये क्या होगा, इसी को बोलते हैं ईजी। कभी भी ध्यान रखना, एनर्जी बैंड गैप में कभी भी कोई चार्ज कैरियर नहीं रहेगा, लिख लेना। यस, यहीं पे लिख लेना क्या, एनर्जी बैंड गैप में, एनर्जी बैंड गैप में, एनर्जी बैंड गैप में कभी भी नेवर, कभी भी चार्ज कैरियर नहीं रहेगा, चार्ज कैरियर नहीं रह सकता, नहीं रह सकता। इसको रहने के लिए किसकी जरूरत पड़ती है? डेंसिटी ऑफ स्टेट की जरूरत पड़ती है, लेकिन यहां पे डेंसिटी ऑफ स्टेट नहीं रहेगा, या तो बैलेंस बैंड में रहेगा या तो फिर कंडक्शन बैंड में रहेगा। इसके बीच में कभी भी कोई भी चार्ज कैरियर नहीं रह सकता है। ध्यान रखिएगा इस बात को, यहां से भी एग्जाम में क्वेश्चन आया हुआ है। यस, हर एग्जाम में क्वेश्चन पूछता है, लैंग्वेज में डाल के पूछता है, which of the following statement is correct में ये स्टेटमेंट पे क्वेश्चन रिसेंटली एग्जाम में आया हुआ था, ध्यान रखिएगा। यस, ये हो गया सर। अब देखो मान लो शुरुआती दौर में क्या है, मान लो यहाँ पे जो है ना ये, ये क्या है सर, ये वैलेंस बैंड है। यस, मान लेते हैं वैलेंस बैंड में कुछ इलेक्ट्रॉन बैठा हुआ है सर। यस, कुछ इलेक्ट्रॉन बैठा हुआ है सर, लेकिन इलेक्ट्रॉन का रहने का जो जगह है ना वो कंडक्शन बैंड होता है। ये तो ऐसे ही घूमते घूमते यहाँ आ गया, ध्यान से सुनना अभी सब पता चलेगा। यस, इलेक्ट्रॉन यहाँ है, यहाँ है, ठीक है सर। अब इलेक्ट्रॉन को हम टेम्परेचर दे रहे हैं, मतलब एनर्जी दे रहे हैं। कैसा एनर्जी? जैसे तुम समझो घर में बैठे हुए हो और गलती से तुम्हारे भैया का, दीदी का, पापा का, मम्मी का पर्स दिख गया या क्रेडिट कार्ड दिख गया, तुम क्या बोलोगे? जल्दी जल्दी शॉपिंग कर लेते हैं। हो सकता है ऐड, ऐड टू कार्ट में दो चार चीज लिखे होगे, शॉपिंग कर देते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, बाद में देख लेंगे ना, दो बातें सुननी पड़ेगी, कोई दिक्कत नहीं। वही चीज इस इलेक्ट्रॉन को जो ही कहीं से एनर्जी मिलेगा, कहीं से एनर्जी, चाहे थर्मल एनर्जी मिले चाहे electrical एनर्जी मिले, कहीं से एनर्जी मिलेगा ना, ये यहां से कूदेगा, और कूदेगा तो कहां जाएगा पता है तुम्हें? कहां से कूद के जाएगा? यहां से यहां जाएगा। यस, यहां से यहां जाएगा, यहां से यहां जाएगा। यस, क्यों? क्योंकि सबका एक ही गोल है, सबका एक ही गोल है, करंट को फ्लो करवाना। तो करंट का फ्लो करवाने के लिए क्या, कंडक्शन बैंड में तो जाना ही पड़ेगा। यस, अब ये यहां से यहां जाए, यहां पे क्या बना वो तो दूर की बात है, वो तो समझेंगे बाद में। यहां से यहां चला गया सर, बट ये जो गैप है ना, ये हर मटेरियल का अलग अलग होता है। अगर मैं बात करूं कंडक्टर का अलग होता है, अगर मैं बात करूं semiconductor का अलग होता है, अगर मैं बात करूंगा इंसुलेटर का तो अलग होता है। यस, जितना भी एनर्जी बैंड गैप होता है, जैसे मान लो मैं बात कर रहा हूं क्या, सिलिकॉन का बात कर रहा हूं। यस, सिलिकॉन का क्या होगा सर, तो सिलिकॉन का जो एनर्जी बैंड गैप होता है ना, यस, अगर मैं रूम टेम्परेचर में बात कर रहा हूं तो ये 1.1 इलेक्ट्रॉन वोल्ट होता है। यस, ध्यान से सुनना, ये कब होता है, ये होता है रूम टेम्परेचर पे, रूम टेम्परेचर पे होता है। मतलब ये हो गया, अगर मुझे सिलिकॉन में करंट फ्लो करवाना है, सिलिकॉन के अंदर में जो इलेक्ट्रॉन है उसको अगर कंडक्शन बैंड में भेजना है, तो मुझे मिनिमम जो है ना इतना एनर्जी की रिक्वायरमेंट पड़ेगी। यस, तो यहां पे क्या है, 1.1 इलेक्ट्रॉन वोल्ट। सर ये इलेक्ट्रॉन वोल्ट वोल्टेज है या एनर्जी है?
ये वोल्टेज है या एनर्जी है? आपने वोल्ट बोल रहे हो सर, तो याद रखना बेटा, ये जो इलेक्ट्रॉन वोल्ट है ना, जिसको आप इलेक्ट्रॉन वोल्ट बोलते हो, ये भी क्वेश्चन एग्जाम में आया हुआ है। इलेक्ट्रॉन वोल्ट जो होता है ना, ये यूनिट ऑफ एनर्जी होता है। क्या होता है ये? ये यूनिट ऑफ एनर्जी होता है। गलती से वोल्ट मत बोल देना, वोल्टेज मत बोल देना, तो बहुत पिटाई करूंगा मैं। यस, ये क्या होता है? ये इलेक्ट्रॉन वोल्ट जो होता है ये एनर्जी का यूनिट होता है, इस बात को भी ध्यान रखिएगा। तो 1.1 इलेक्ट्रॉन वोल्ट जो ही मिलेगा सिलिकॉन को, सिलिकॉन के में जो इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट है ना, कूद के कंडक्शन बैंड में जाएगा और सिलिकॉन में करंट फ्लो स्टार्ट हो जाएगा बेटा। मतलब सिलिकॉन जो है वो कंडक्टर की तरह बिहेव करने लग जाएगा। देखो ध्यान से, वैसे जर्मेनियम में बात करेंगे तो ये अलग होगा, और मटेरियल में बात करेंगे तो अलग होगा। यस, ये जस्ट एग्जांपल लिया हूं क्योंकि हम semiconductor physics पढ़ रहे हैं बेटा, दिख रहा है सभी को, डन है। तो इसीलिए हम एनर्जी बैंड गैप को एक और डेफिनेशन में लिख सकते हैं। क्या एक और डेफिनेशन यहां से लिखते हैं, the minimum energy required to free an electron from valence band to conduction band is equal to energy band gap. देखो ध्यान से, क्या सर, ऐसा एनर्जी जो कि वैलेंस बैंड से कंडक्शन बैंड में जाने के लिए रिक्वायर्ड हो, जितना एनर्जी एक किसी भी एटम में या किसी भी, ऐसे बोल सकते हैं किसी भी एलिमेंट में इतना एनर्जी जो कि वैलेंस बैंड से कंडक्शन बैंड में जाने के लिए रिक्वायर्ड हो, उसी को क्या बोलेंगे, एनर्जी बैंड गैप। देखो दिख रहा है, दिख रहा है, यही चीज मैं लिखा हूं डेफिनेशन में इसको। डन है सभी को, क्लियर है? अभी रुको जरा यार, तुम लोग पेशेंस बेटा, पेशेंस। अभी तो तुम्हें पेशेंस नहीं रुका जा रहा था, तुम अभी बोले थे टाइम खराब हो रहा है, अब तुम्हें फर्मी एनर्जी चाहिए, तुम्हें एनर्जी लेवल चाहिए। अरे रुको तो सही यार, अभी तो स्टार्ट ही किया हूं मैं semiconductor physics, थोड़ा रुको तो सही, सब समझ में आएगा, सब समझ में आएगा, रुको ना, नहीं रुकोगे एक एक चीज समझ में आएगा। मैं बोल रहा हूं ना, हमारे वर्ड पे भरोसा रखो, सब समझ में आएगा बेटा। डन, चलिए आइए, इसके बाद क्या लिखा गया है, देखो यही चीज लिख दिया हूं मैं, electron can not stay in the forbidden energy gap because there is no energy state available where can electron go and stay. बीच में जो गैप होता है ना, उसमें कोई भी एनर्जी स्टेट अवेलेबल नहीं होता है जहां पे इलेक्ट्रॉन जाए और रह सके, इसीलिए एनर्जी इलेक्ट्रॉन जो है वो फॉरबिडन एनर्जी गैप के बीच में नहीं रहता है। क्लियर है सबको इतना? जल्दी से एक बार कमेंट करके सभी लोग हाथ बना के बता देंगे सभी लोग। यहां तक डन है सभी को, यहां तक कोई दिक्कत, यहां तक कोई परेशानी। अब बात आती है सर सिलिकॉन में और जर्मेनियम में सर एनर्जी बैंड गैप का कितना कितना होता है सर, एग्जाम में ये भी क्वेश्चन आया। आओ इधर, ये टेबल देखो, ये टेबल नहीं है, ये टेबल नहीं है, ये है क्या, नंबर उठाने का तरीका, नंबर उठाने का खजाना, यस खजाना है ये, खजाना, यस। देखो semiconductor, यस कितना होता है sir? Silicon, germanium, yes zero degree kelvin जिसको आप बोलते हैं absolute temperature, yes absolute temperature बोलते हैं। ये क्या बोलते हैं? रूम टेम्परेचर बोलते हैं, यस। अब कभी-कभी बोल देता है क्या 27 डिग्री सेल्सियस, घबरा मत जाना, इसी को बोलते हैं क्या 300 डिग्री केल्विन। सेल्सियस में इतना बोलते हैं, केल्विन में इतना बोलते हैं। कभी-कभी ये ट्रैप करके पूछता है, लगता है बच्चा कमजोर है, इसको पता नहीं बच्चा कृष्णा सर के क्लास से पढ़ रहा हुआ है, उसको सब पता है, ये सब पता है। यस गुस्से में है, देख रहे हो ना, गुस्से में है बेटा। कृष्णा धाकड़ क्या चाहते हो, क्या फोन करें एसएससी कमीशन वाले को, बोले वैकेंसी बढ़ा दिया जाए तुम्हारे लिए अलग से एक पोस्ट अलग से निकाला जाए जिसमें कृष्णा धाकड़ ही पढ़ेगा केवल। क्या बोला जाए, क्या बोलती पब्लिक, अरे बताओ बताओ जल्दी से, बोल दिया जाए तो याद रखना है, ये पढ़ लो बेटा, नहीं तो फिर गलत चीजें हो जाएगा। आइए यहाँ पे अब क्या सिलिकॉन जीरो डिग्री केल्विन पे one two, one point two one electron volt होता है, थ्री हंड्रेड डिग्री केल्विन पे कितना वन पॉइंट वन इलेक्ट्रॉन वोल्ट होता है। ये देखो ध्यान से, ये कितना होता है जर्मेनियम के लिए zero point seven eight five electron volt होता है, और ये कितना zero point seven two electron volt होता है। ध्यान रखिएगा, ये है रूम टेम्परेचर और ये है एब्सोल्यूट टेम्परेचर, यह है रूम टेम्परेचर और यह है एब्सोल्यूट। पूछा जाएगा क्या, मान लो क्वेश्चन ऐसे आएगा, yes the energy band gap of, the energy band gap, band gap of germanium, germanium at 27 degree Celsius, yes चार ऑप्शन देगा। ए ऑप्शन क्या देगा, ए ऑप्शन क्या देगा पता है, ए ऑप्शन दे देगा तुम्हें क्या zero point seven eight electron volt. B option क्या देगा पता है, zero point seven two electron volt, पता है तुम्हें। एक देगा one point two one electron volt, पता है एक क्या देगा one point one electron volt. ठीक करो भाई, कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा, जल्दी से जल्दी से बताएंगे सभी लोग, फटाफट से आंसर ए बी सी डी, जल्दी जल्दी फास्ट, जल्दी जल्दी बता दीजिए सभी लोग। ऑप्शन दे दूं, ऑप्शन दूं क्या, ऑप्शन दूं, हाँ जल्दी से बताओ, ऑप्शन बता दो ए बी सी डी, जल्दी से जल्दी से बता देंगे सभी लोग ऑप्शन ए बी सी डी क्या होगा, फटाफट से जल्दी जल्दी बता देंगे सभी लोग क्या होगा, फटाफट कमेंट, कम ऑन। क्या बात है, क्या बात है, क्या बात है इंजीनियर्स, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। डन करें बी ऑप्शन डन। चलिए हम भी बी ऑप्शन को डन कर दिए हैं, देखते हैं टाइमर चल रहा है। यस क्या बात है, क्या बात है, बी ऑप्शन डन कर दिए। देखो ऐसे भी क्या लिखा है, जर्मेनियम 20 डिग्री सेल्सियस, मतलब ये रूम टेम्परेचर का बात कर रहा है भाई, रूम टेम्परेचर, रूम टेम्परेचर पे कितना होता है? रूम टेम्परेचर पे कितना होता है? ये होता है जीरो पॉइंट कितना, सेवन टू इलेक्ट्रॉन वोल्ट, यही तो है। बी ऑप्शन को टिक करेंगे और टिक भी कर दिया है बी ऑप्शन को, यहाँ पे भी टिक कर दिया। ये देखो ध्यान से, हंड्रेड परसेंट बच्चों का रिजल्ट है, क्या बात है भाई, हंड्रेड परसेंट बच्चों ने कर दिया। यस, अब देखो ध्यान से, अब इस टेबल को थोड़ा अच्छे से देखो। जब इस टेबल को अच्छे से देखोगे ना बेटा तो पाओगे क्या पता है, इस टेबल को देखोगे तो क्या पाओगे, जब हम टेम्परेचर बढ़ाए, देखो ध्यान से, जीरो से जब हम 300 डिग्री केल्विन किए तो 1.21 से 1.1 हो गया, यहां पे 0.78 से 0.72 हो गया। मतलब जब हम टेम्परेचर बढ़ाए ना, टेम्परेचर को जब इंक्रीज किए ना, तो एनर्जी बैंड गैप क्या हो रहा है, डिक्रीज हो रहा है। देखो ध्यान से, ध्यान से देखेंगे सभी लोग, क्या हुआ, क्या हुआ, क्या हुआ, देखो ध्यान से, जब हम टेम्परेचर बढ़ाए कितना, जीरो से 300 गए, यस, तो 1.2 से 1.1 हो गया, 0.78 से 0.72 हो गया। मतलब जो जो टेम्परेचर बढ़ेगा तो एनर्जी बैंड गैप क्या होगा, डिक्रीज होगा सर। किसमें, किसमें, इन केस ऑफ semiconductor. इस बात को भी ध्यान रखना है। देखो ध्यान से, क्लियर है सबको? जल्दी बताओ। अरे सबको क्लियर है इतना, जल्दी बता देंगे फटाफट से। तो इसी को क्या बोलते हैं, इसी को बोल दिया जाता है नेगेटिव टेम्परेचर कोफिशिएंट। क्या बोलते हैं इसी को, इसी को क्या बोलते हैं, एनटीसी, मतलब negative temperature coefficient, negative temperature coefficient. Yes, देखो ध्यान से, नोट कर लीजिए फटाफट। डन है सबको इतना, कोई दिक्कत कोई परेशानी बता दीजिए सभी लोग। <clears throat> डन। अब सर यहीं पे लिख लो नोट, यहीं पे लिख लो प्यारा सा नोट। क्या होता है दोस्त, लिखना क्या, पहला नोट में लिखना, if temperature increases, increases then, then band gap, band gap decreases. Yes sir, इसी को लिख देंगे यहां पे एनटीसी। यस, दूसरा होता है इसी के साथ में एक और फ्री देता हूं, एक पर एक free. If temperature increases, if temperature increases then, then thermal voltage, ध्यान से सुनना, क्या thermal voltage, thermal voltage VT also increases. ये क्या करता है, इंक्रीज करता है, तो उसको क्या बोलेंगे, पीटीसी। मतलब क्या? मतलब अगर टेम्परेचर के साथ कोई पैरामीटर इंक्रीज कर रहा है, टेम्परेचर इंक्रीज कर रहा है, वो पैरामीटर इंक्रीज कर रहा है, तो उसको बोलेंगे पीटीसी, क्योंकि उसके, उसके पाथ को फॉलो कर रहा है। उसके पाथ को अगर फॉलो नहीं करेगा तो उसको बोलेंगे क्या? एनटीसी। उल्टा हो गया ना, तो पॉजिटिव का उल्टा नेगेटिव होता है, तो इसीलिए क्या बोलेंगे, इसको बोलेंगे एनटीसी, इसको बोलेंगे पीटीसी। और वीटी बराबर क्या होता है? के टी बाई क्यू होता है, सबको पता है। के और क्यू कांस्टेंट होता है, ये भी सबको पता है। तो VT is directly proportional T होता है, ये भी सबको पता है। टी बढ़ेगा तो वीटी भी बढ़ेगा, टी घटेगा तो वीटी भी घटेगा, सबको पता है कि नहीं? जल्दी बता दो। तो इसको भी नोट कर लेंगे सभी लोग, फटाफट फटाफट फटाफट। यस, क्लियर है सबको यहां तक? अरे यहां तक क्लियर है? जिस जिसने अटेंडेंस मार्क नहीं किया है सब लोग अपना अटेंडेंस मार्क कर लेंगे फटाफट से। अब चलो यहां पे सर क्लासिफिकेशन ऑफ मटेरियल तो हो गया सर, लेकिन आपने एनर्जी बैंड के बिहाफ पे नहीं बताया। अब बताऊंगा, अब बताऊंगा, इधर आओ, इधर आओ, इधर, अब बताऊंगा मैं। यस, दिख रहा है सभी को classification of material on the basis of energy band diagram. क्या बात है सर, मुझे सर तब से इसी का इंतजार था, सच बता रहा हूं, मुझे भी इंतजार था। आप अकेले नहीं हो इस, इसमें, इसमें मैं भी हूं आपके साथ, और मुझे भी इंतजार था कब ये आएगा और कब हमारे बच्चे की मुराद पूरी हो जाएगी। यस, देखो ध्यान से देखना, ध्यान से, ध्यान से देखना बेटा। अब यहां पे तीन चीज होगा, कौन कौन सा तीन चीज होगा देख लेना ध्यान से। अब मजा ही आने वाला है तुम्हें, तुम बस देखते रहो, आराम से देखते रहो, जितना बोला जा रहा है ना पेशेंस के साथ बस देखते रहो आराम से, मजा आ जाएगा। कौन सी ब्रांच में वैकेंसी ज्यादा आते हैं? सिविल, सिविल आंसर है सिविल बेटा, सिविल, सिविल, सिविल। जितना कमेंट किया उतना बार बोल देता हूं। ये क्या होगा? ये होगा सर सबसे पहले कंडक्टर, यस कंडक्टर जिसको बोलते हैं मेटल, यस। ये बच्चे नहीं है, ये कुछ और है, <laughs> बताऊंगा बाद में तुम लोगों को, ये अभी है ना इसीलिए नहीं बताऊंगा। <laughs> या दूसरा क्या होता है? semiconductor. तीसरा क्या होता है? इंसुलेटर, यस डन, यस। देखो ध्यान से, तीन दिख रहा है, ये होता है इंसुलेटर, ये होता है semiconductor, ये क्या होता है? कंडक्टर जिसको अपन मेटल बोलते हैं। किसके बिहाफ पे भी किया है? एनर्जी बैंड डायग्राम के बिहाफ पे किया है। मतलब सर स्पेशली फोकस करोगे क्या? यस, स्पेशली फोकस करूंगा एनर्जी। इसके अलावा सर सब कुछ फोकस करके यहां पे क्लियर ही कर दूंगा। क्लासिफिकेशन को यहां पे बाइंड अप ही करेंगे अपन लोग, टेंशन मत लो। यस, अब और सबसे पहले क्या मेटल का बात करते हैं। यस, मेटल मतलब कंडक्टर, और कंडक्टर के बारे में आप बेसिक electrical में पूरी तरह से पढ़ने वालों बेहतरीन अंदाज में, बट मैं यहां पे वो सारी चीजें बताऊंगा जो आपको यहां पे काम आने वाला है, that is the very important. Yes, आइए ध्यान से लिखिएगा। सबसे पहला टॉपिक क्या? कंडक्टर। देखो ध्यान से क्या है, सबसे पहले कंडक्टर जिसको अपन प्यार से मेटल बोलते हैं। M for metal, M for metallic bond. पूछेगा कंडक्टर में कौन सा बॉन्ड होता है, तो कंडक्टर को मेटल बोलते हैं, मेटल में मेटालिक बॉन्ड होता है। कोई ये मत पूछ लेना मेटालिक बॉन्ड क्या होता है, क्योंकि हम केमिस्ट्री के टीचर नहीं है, केमिस्ट्री में वही चीज पढ़ाया हूं जो basic electronics में यूज आएगा। बस इतना याद रखना, मेटालिक बॉन्ड होता है, दैट्स इट, कंप्लीट।
क्या है? Metals are good conductor of electricity, yes. इसके बाद और क्या लिखना है? इन मेटल नहीं लिखा है ना, नहीं, in metal metallic bond, bond is present, yes, या ऐसे भी लिख सकते हो metallic bond present in the metal, या कंडक्टर बोल सकते हो, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है सर। गुड कंडक्टर होता है इलेक्ट्रिसिटी, मतलब विद्युत का सुचालक होता है। हिंदी वाले बच्चे यहां देखेंगे नीचे में लिखा हुआ, yes. Number of valence electron are less than three in case of conductor. अभी अभी बताया हूं मैं क्या वैलेंस इलेक्ट्रॉन क्या होता है, यहाँ पे लेस देन थ्री होता है। लैंग्वेज देख के डर मत जाना, सब कुछ पता है तुम्हें, यस। ऐसे लिख दो क्या लेस देन थ्री, या ऐसे लिखो तुम क्या लेस देन फोर बोले हो तो थ्री हो जाएगा, टू हो जाएगा, वन हो जाएगा, सब हो जाएगा इसी के अंदर में। देखो ध्यान से, conductor are in one two and three group of periodic table. Periodic table को देखोगे ना, यस मैंने दिखाया था पीरियोडिक टेबल, फिर से दिखा दे रहा हूं एक बार पीरियोडिक टेबल, देखो ध्यान से, ये दिख रहा है तुम्हें, यस। देखो वन टू थ्री क्या है, one A two A three A, ये सारे के सारे क्या है, ये सारे के सारे क्या है, मेटल है भाई साहब, मेटल है, यस। आइए ध्यान से अब चलते हैं आगे सर, और ये सब पीपीटी में मिलेगा, टेंशन मत लो, परेशान मत होना सर, नोट करना है सर, रोते रहते हो हमेशा। फिर क्या बोला जा रहा है, in metal conductor only drift current flow, this is very important, yes. एक मेटल के अंदर में ना बेटा, एक मेटल के अंदर में, एक कंडक्टर के अंदर में केवल और केवल ड्रिफ्ट करंट फ्लो करता है। अब बात आती है सर ये ड्रिफ्ट करंट होता क्या है सर, तो ये ड्रिफ्ट करंट होता है ऐसा करंट जो कि इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी के वजह से फ्लो कर रहा है, यस। अब ये इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी क्या होता है sir, electric field intensity E बराबर होता है minus dV upon D x, आपको इतना पता होगा, यस। अब इससे ज्यादा मत पूछ लेना, यस, क्रैश कोर्स है, यस। तो ये किसके वजह से फ्लो करता है, ये लिख देना क्या, only flow due to electric field, yes. मतलब अगर कहीं पे आपको ड्रिफ्ट करंट दिख रहा है तो इसके लिए जिम्मेदार कौन होगा, इलेक्ट्रिक फील्ड ही जिम्मेदार होगा बेटा। और अगर इलेक्ट्रिक फील्ड पूछ लेगा तो क्या होगा, minus dB upon D x, पता ही है आपको, यस। तो इसको भी ध्यान रख लीजिएगा, थोड़ा सा एक्स्ट्रा एडेड इंफॉर्मेशन भी याद रख लेना है, यस। देखो ध्यान से, यस। और क्या होता है सर, इलेक्ट्रिक फील्ड बराबर क्या होता है, कोई बोलेगा sir force per unit charge होता है, बिल्कुल सही बात है, उसका अलग एस्पेक्ट में ये भी बोल सकते हो, यस। इसका यूनिट क्या होता है सर, तो वोल्ट का यूनिट क्या, वोल्टेज का यूनिट क्या होता है, वोल्ट, वोल्ट पर क्या होता है, ये डिस्टेंस है, डिस्टेंस क्या होगा, सेंटीमीटर में होता है सर, मीटर में भी होता है, yes, this is very important. Metre और सेंटीमीटर में कंफ्यूज करोगे, आपको कभी भी कंफ्यूज नहीं करना है। जब भी बात किया जाएगा एसआई यूनिट का, ध्यान से सुनना, मेरे एक एक वर्ड को ध्यान से सुनना आप, क्योंकि हम चीजों के गहराई में जा रहे हैं, तब से ऊपर से अब गहराई में जाएंगे धीरे धीरे, यस। तो जब भी आप basic electronics में बात करोगे तो basic electronics में जो लेंथ वाला पार्ट होता है ना, जो डायमेंशन वाला पार्ट होता है ना, ये छोटा छोटा होता है। जैसे मैं बात करूं जैसे मोबाइल का बात करूं तो मोबाइल का लेंथ क्या होता है, सेंटीमीटर में ही तो होता है। उसके अंदर में मॉसफेट लगा हुआ है, मेमोरी चिप लगा हुआ है, या कोई आईसी लगा हुआ, कितना छोटू छोटू सा होता है। तो उसमें अगर मीटर में तो मीटर में तो इतना बड़ा लेंथ हो जाएगा सर, तो छोटा छोटा होता है, सेंटीमीटर में, मिलीमीटर में होता है, यस। तो इसीलिए हम सेंटीमीटर में यहाँ पे सारा लेंथ का जहाँ पे बात करेंगे ना, वहाँ पे हम सेंटीमीटर ही मोस्टली यूज करते हैं। बट अगर आपको एग्जाम में एसआई यूनिट मेंशन कर देगा, क्या एसआई यूनिट क्या होता है, तो आपको पता है एसआई मतलब इंटरनेशनल यूनिट का बात कर रहा है, इंटरनेशनल सिस्टम का बात कर रहा है, उसमें हमेशा लेंथ का यूनिट मीटर ही होगा, तो मीटर ही कंसीडर कीजिएगा, इसमें कोई भी दिक्कतें नहीं होनी चाहिए। बट आप अगर basic electronics के क्वेश्चन में देखोगे ना, तो मोस्ट ऑफ द जगह आपको लेंथ का पार्ट सेंटीमीटर में ही दिखेगा, यस, क्लियर। तो इसलिए अगर बोलेगा इलेक्ट्रिक फील्ड का यूनिट क्या होता है तो वोल्ट पर सेंटीमीटर। अगर बोलेगा एसआई यूनिट क्या होता है, यहीं पे बोल देगा, देखो ध्यान से, एसआई यूनिट का बात कर लिया जाएगा, एसआई यूनिट क्या होता है तो क्या बोलोगे, वोल्ट पर मीटर बोल दोगे। देखो ध्यान से, घबराना नहीं है, बस समझना है, समझदारी वाली बात है, समझदारी वाली बात है, दैट इज, दैट इज, यहां पे बस इतना ही है। अब देखो ध्यान से, ई बराबर एफ बाई क्यू भी होता है, तो एफ का क्या होता है सर, न्यूटन। फोर्स का यूनिट क्या होता है, न्यूटन होता है, और क्यू का क्या होता है, कुलम्ब, यस। तो ये क्या हो गया, न्यूटन पर कुलम्ब हो गया। अब देखो क्वेश्चन कैसे पूछता है एग्जाम में, ध्यान से सुनना। एग्जाम में क्वेश्चन ऐसे पूछता है, इस, इस बार SSC JE में मान लो क्वेश्चन बनाने के लिए बोल दिया और कृष्णा सर जैसे फैकल्टी हो गया, हाँ, अब सोच ही सकते हो, हम अगर हम हमें बोलेगा क्वेश्चन बनाने के लिए तो मैं कैसा क्वेश्चन बनाऊंगा। ले लो पहला क्वेश्चन तैयार। देखो, which of the following, which of the following is, is the unit of, unit of, which of the following is unit of electric field intensity। देखो, which of the following, which of the following is the unit of electric field intensity। Yes, देखो पहला, पहला ऑप्शन देगा क्या, वोल्ट पर मीटर। दूसरा ऑप्शन क्या देगा, वोल्ट पर सेंटीमीटर। सी ऑप्शन क्या देगा, न्यूटन पर कूलम्ब। डी ऑप्शन क्या देगा, ऑल ऑफ द एबव। अब तुम ही बताओ, अगर जो बच्चा सही से नहीं पढ़ा है, ये पहला दूसरा में कंफ्यूज होकर रह जाएगा, उसको तीसरा दिखेगा नहीं, चौथा तो, तो पहुंच ही नहीं पाएगा। सच बता रहा हूं, ऑप्शन यहां देना है, यहां देना है ऑप्शन। कहां गया भाई, आजा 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 आजा, जल्दी से बताओ ऑप्शन, फटाफट से आओ, ऑप्शन टिक कर देंगे सभी लोग, फटाफट से फटाफट से। और अगर मजा आ रहा है ना तो कमेंट बॉक्स में दिल चलना चाहिए केवल। कौन सा वाला दिल, ये वाला दिल। देखो कौन सा वाला दिल, ये, ये वाला दिल, ये वाला दिल, ये वाला, कौन सा वाला, अरे ये दिल मांगता है अपन, यस।
क्या बात है, क्या बात है, बेहतरीन यार, जबरदस्त, बहुत बढ़िया। चलिए कौन सा ऑप्शन हो जाएगा भाई साहब? D is the right option. ये देखिए हंड्रेड परसेंट बच्चों का एक्यूरेसी है, बेहतरीन, बहुत बढ़िया। चलिए अब आइए यहाँ पे, ये तो सर इतनी बातें हो गई, खत्म हो गई क्या? नहीं नहीं, बातें कभी खत्म नहीं होने वाली है। कंडक्टर तो चल ही रहा है ना अभी। अब देखो ध्यान से देखना, यहाँ पे जब कंडक्टर चल रहा है तो यहाँ पे क्या लिखा है, ध्यान से देखो यहाँ पे। अब टेम्परेचर की बात होगी और टेम्परेचर और कंडक्टर का बहुत अच्छा रिलेशन होता है। क्या ये टेम्परेचर और ये कंडक्टर जो है ना, इसमें बहुत गहरा रिलेशन है। यस, और ये जो गहरा रिलेशन है ना, इसको आपको समझना पड़ेगा। आओ यहाँ पे समझते हैं, एक मिनट के लिए इधर आओ। क्या बोला जा रहा है यहाँ पे, देखो क्या बोला जा रहा है, at T equal to zero degree kelvin, this is the absolute temperature बोलते हैं इसको। क्या बोलते हैं? एब्सोल्यूट टेम्परेचर बोला जाता है। क्या होता है सर ये एब्सोल्यूट टेम्परेचर? देखो क्या होता है ये, ये होता है free electron are available in conductor, that's why metal behaves as a conductor. देखो ध्यान से, मतलब क्या, जीरो डिग्री केल्विन पे फ्री इलेक्ट्रॉन यहाँ पे अवेलेबल होता है, मतलब कंडक्शन बैंड में, कंडक्टर के कंडक्शन बैंड में जो है फ्री इलेक्ट्रॉन अवेलेबल होता है। कहां पे? जीरो डिग्री केल्विन पे। और जब जीरो डिग्री केल्विन पे फ्री इलेक्ट्रॉन अवेलेबल है तो सिंपल सी बात है, उसमें अगर इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी लगाएंगे तो फ्लो करेगा, और फ्लो करेगा तो इलेक्ट्रॉन फ्लो करता है तो करंट फ्लो करता है, यही तो बोलते हैं। और करंट फ्लो करेगा तो ये कैसे बिहेव करता है बेटा? ये बिहेव करता है कंडक्टर की तरह। यस, ठीक है सर। अब जब हम टेम्परेचर बढ़ा दिए, देखो ध्यान से, टेम्परेचर बढ़ा के कहां लेके चले गए? 300 डिग्री केल्विन तक। यस, और जब टेम्परेचर बढ़ा दिए तो हमको लगा और करंट फ्लो करने लगेगा, लेकिन ऐसा नहीं होता है, ऐसा नहीं होता है। अब जब तुम यहाँ पे टेम्परेचर बढ़ा दिए ना, तो यहाँ पे जो फ्री इलेक्ट्रॉन था ना, फ्री इलेक्ट्रॉन का जो कंसंट्रेशन होता है ना, ये इंडिपेंडेंट ऑफ टेम्परेचर होता है, इसको टेम्परेचर से कोई फर्क नहीं पड़ता है। जैसे तुम है, तुम क्या हो? तुम हो स्टूडेंट, तुम स्टूडेंट हो, और तुम ये बताओ, तुम्हें कॉलेज वाला या तुम जहां पे पढ़ रहे हो, जिस कॉलेज में पढ़ रहे हो, यस, कॉलेज वाला कितना भी फोर्स करे, कुछ भी बोल दे, यार तुम ऐसा कर रहे हो, ये ऐसा है वैसा है। मान लो कोई एक सब्जेक्ट है, मान लो बेसिक electrical हो गया, basic electronics हो गया, मशीन हो गया, पावर सिस्टम, कोई फैकल्टी तुम्हें कुछ बोल दे, यार तुम पढ़ नहीं रहे हो ऐसा वैसा, तुम्हें कोई फर्क पड़ता है क्या? नहीं फर्क पड़ता। कितना भी बोले सर, कोई भी फैकल्टी, कोई फर्क नहीं पड़ने वाला। करेंगे वही जो मेरा मन होगा, बाकी कोई फर्क नहीं पड़ने वाला। ठीक उसी तरह से यहाँ पे टेम्परेचर तो बढ़ा सर, लेकिन इसके अंदर में जो फ्री इलेक्ट्रॉन था ना, उसको कोई मतलब नहीं है। तो क्या बोल रहा है, in case of metal concentration of free electron is independent of temperature. और जब टेम्परेचर से इंडिपेंडेंट है तो पहले भी कंडक्टर था, अब भी कंडक्टर रहेगा, थोड़ी ना चेंज हो जाएगा। जब इंडिपेंडेंट है तो चेंज थोड़ी ना होगा, तो ये पहले भी कंडक्टर और अब भी कंडक्टर। ठीक है सर, बात तो सही है सर। अब जब बात सही है सर, तो सर इसका थोड़ा बैंड डायग्राम बना के दिखाओ आप मुझे, क्योंकि आपने तो बोला था बैंड डायग्राम का बात क्या था, बिल्कुल सही बात है। अब देखिए इसका बैंड डायग्राम कैसा होता है, ध्यान से देखना, अभी सब पता चलेगा तुम्हें।
यस, जब हम इसका बैंड डायग्राम बनाते हैं ना तो मुझे एक और अच्छा चीज देखने को मिलता है। देखो ध्यान से क्या मिलता है, और यहाँ पे एक बेहतरीन सा कॉन्सेप्ट इंट्रोड्यूस होता है। और ये कॉन्सेप्ट जो है ना, एक बच्चा ने मुझसे पूछा हुआ था और अच्छा स्टूडेंट था, मतलब अब नाम तो मुझे नहीं पता है, रिसेंटली एक बच्चा ने क्वेरीज पूछा हुआ था। यस, और मैं बच्चों के क्वेरीज को बहुत अप्रिसिएट करता हूँ, क्योंकि कुछ बच्चे ऐसे क्वेश्चन पूछते हैं ना जो मुझे भी सिखा देता है, बहुत कुछ सोचने पे मजबूर कर देता है। यस, अब वो बच्चे का नाम मुझे नहीं पता है तो इसलिए मैं नहीं बता रहा हूँ आपको, बट बहुत जबरदस्त क्वेरीज आया था मेरे पास, यस, बच्चों का। अब देखो यहाँ पे दिख रहा होगा तुम्हें, यस, अब देखो ये दिख रहा है, हाँ सर दिख तो रहा है सर, हम्म, मतलब सर ये जो पार्ट दिख रहा है ना, ये तुम्हें जो पार्ट दिख रहा है अलग अलग कर देते हैं इसको, इसको थोड़ा सा अलग कर देते हैं। यस, ये जो दिख रहा है ना, ये वाला पार्ट दिख रहा है सभी को? अरे सबको दिख रहा है कि नहीं दिख रहा है, जल्दी बताओ। ये जो पार्ट दिख रहा है ना, कहाँ गया भाई ये, हाँ ये जो पार्ट दिख रहा है ना, ये ओवरलैपिंग वाला पार्ट है। ये जो पार्ट है ना, ये जो पार्ट दिख रहा है तुम्हें, यस, ये ओवरलैपिंग वाला पार्ट है, ओवरलैपिंग, ओवरलैप्ड है। यस, ऊपर वाला क्या है दोस्त, ऊपर वाला क्या है, ऊपर वाला है कंडक्शन बैंड। ऊपर में हमेशा कंडक्शन बैंड होता है, मतलब कंडक्शन बैंड का एनर्जी लेवल वैलेंस बैंड से अधिक होता है हमेशा, इस बात को याद रखना। ये क्या होता है, ये होता है वैलेंस बैंड। यस, और इसको आगे पीछे इसीलिए बनाया हो क्योंकि ये चीज दिखे आपको, ये जो ओवरलैप वाला पार्ट है ना, ये आपको थोड़ा सा दिखना चाहिए। यस, और ये दिख रहा है, ये क्या है सर, ये है ओवरलैप वाला पार्ट। यस, लिख देते हैं यहाँ पे ओवरलैप, ओवरलैप, डन। यस, अब ये मेटल है सर, मेटल है, कंडक्टर है, इसमें क्या एनर्जी बैंड गैप, मतलब कंडक्शन बैंड और बैलेंस बैंड के बीच में अगर पूछेगा एनर्जी बैंड गैप कितना होता है तो क्या बोलोगे, सबसे पहले जीरो इलेक्ट्रॉन वोल्ट बोलोगे। क्या बोलोगे, बोलोगे जीरो इलेक्ट्रॉन वोल्ट होता है एनर्जी बैंड गैप। यस, देखो ध्यान से, डन। अब ध्यान से सुनना, मैं क्या बताने की कोशिश कर रहा हूं। अब हम अगर टेम्परेचर बढ़ाएंगे, ध्यान से सुनना, अगर हम यहां पे टेम्परेचर बढ़ाएंगे, टेम्परेचर बढ़ाएंगे तो क्या होगा बताओ बेटा। जब हम यहां पे टेम्परेचर बढ़ाएंगे, मतलब कंडक्टर के केस में, ध्यान से सुनना है सभी को, यहां पे एक इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है और इस कॉन्सेप्ट को समझना बेहद ही जरूरी है क्योंकि इस पार्ट से एग्जाम में क्वेश्चन बहुत बार आया है, बहुत बार। यस, अब जब हम टेम्परेचर बढ़ाते हैं तो क्या होता है सर, आपने बोला क्या टेम्परेचर बढ़ाएंगे। यस, जब टेम्परेचर बढ़ेगा तो सिंपल सी बात है, इसके अंदर में अगर क्रिस्टल स्ट्रक्चर का बात करोगे तो यहाँ पे सिंपल सी बात है कौन सा बॉन्ड, मेटालिक बॉन्ड है सर। यस, तो मेटालिक बॉन्ड क्या ब्रेक करना स्टार्ट करेगा सर। यस सर, कैसे ब्रेक करेगा सर, ऐसे जो सर जरूरी थोड़ी ना ब्रेक करेगा सर, नहीं।
सही बात है, नहीं ब्रेक करेगा, वो तो जरूरी नहीं है सर क्या होगा इसके अंदर में क्रिस्टल में क्या है किसी को पता नहीं है सर। लेकिन सर अगर टेम्परेचर बढ़ाएंगे तो एक कंडक्टर में क्या होता है ये बताओ। मतलब अगर हम टेम्परेचर बढ़ाएंगे तो मैं पूछ रहा हूं बस करंट के संदर्भ में, यस, और करंट के संदर्भ में मतलब ये बता दो इसके अंदर में रेसिस्टेंस इंक्रीज होगा या डिक्रीज होगा। मेरा मतलब बस यही है, रेसिस्टेंस इंक्रीज होगा या रेसिस्टेंस डिक्रीज होगा अगर हम टेम्परेचर बढ़ाएंगे तो, ये बताओ, सिंपल सहज आसान भाषा में, इतना तो दूर की बात है, ये बताओ। क्योंकि पता है जहां पे रेसिस्टेंस इंक्रीज करेगा करंट अपने आप कम हो जाएगा, जहां पे रेसिस्टेंस डिक्रीज करेगा करंट अपने आप बढ़ जाएगा। ये सर क्या बात है। अब देखो ये कंडक्टर का बात है, और कंडक्टर में आपने पढ़ा होगा आर टी इक्वल टू क्या, R naught into one plus alpha delta T. किस किसने पढ़ा है ये फॉर्मूला? यस, ये फॉर्मूला किस किसने पढ़ा है? basic electrical में पढ़े होगे कहीं पे। यस, ये देखो ध्यान से। अब इसमें क्या कर रहे हैं सर, इसमें are note है, रेसिस्टेंस है, आर टी रेसिस्टेंस है किसी टेम्परेचर पे, ये जीरो डिग्री केल्विन पे है सर। डेल्टा टी क्या है, चेंज इन टेम्परेचर, अल्फा क्या है, कोएफिशिएंट ऑफ थर्मल एक्सपेंशन है। यस सर। अब हमेशा ध्यान रखना बेटा, जब भी हम टेम्परेचर को इंक्रीज करते हैं, क्या टेम्परेचर को इंक्रीज करते हैं, yes, in case of conductor resistance क्या करता है, रेसिस्टेंस भी इंक्रीज करता है। और जब रेसिस्टेंस इंक्रीज करता है तो यह भी ध्यान रखना है करंट क्या करेगा, डिक्रीज करेगा। क्या करेगा बेटा, करंट डिक्रीज करेगा। बस यही चीज बताने की कोशिश कर रहा था मैं इन केस ऑफ कंडक्टर में। ये सब किसमें चल रहा है बात, बात सब कंडक्टर में चल रहा है, इस बात को समझिएगा। यस सर, होगा कैसे सर ये, अब सम, अब, अब इसको समझो थोड़ा सा। टेम्परेचर बढ़ाए हैं, रेसिस्टेंस इंक्रीज किया, रेसिस्टेंस इंक्रीज किया, करंट डिक्रीज किया, ठीक है सर। अब जब ये रेसिस्टेंस इंक्रीज किया तो हुआ क्या, समझना मेरी बात। जब हम यहां पे टेम्परेचर बढ़ाए तो वैलेंस बैंड कंडक्शन बैंड है, शुरू में वैलेंस बैंड में सारा इलेक्ट्रॉन रहेगा, ठीक है सर। जो ही टेम्परेचर बढ़ाए, टेम्परेचर थर्मल एनर्जी मिला, और जब थर्मल एनर्जी मिला है इस सारे इलेक्ट्रॉन को, इलेक्ट्रॉन फ्लो करना स्टार्ट करेगा। यस, अब जब फ्लो करना स्टार्ट करता है ना, तो यहाँ पे क्रिस्टल में और भी तो फ्री इलेक्ट्रॉन है। यस, क्रिस्टल का भी तो एटम में जो चार्ज कर रहा है वो भी तो है। मान लो कोई भी एल्युमिनियम मान लो, ये है क्या एल्युमिनियम, यस, तो एल्युमिनियम क्रिस्टल में तो और भी चीजें प्रेजेंट है ना, यस, इसके क्रिस्टल में भी तो प्रेजेंट है, इसका भी तो चार्ज कैरियर है, यस। तो जब ये इसमें जो टेम्परेचर में वाइब्रेशन हो, टेम्परेचर बढ़ा रहे हैं, तो क्या इसके मॉलिक्यूल वाइब्रेट कर रहा है, एल्युमिनियम का मॉलिक्यूल वाइब्रेट कर रहा है और इसमें फ्री इलेक्ट्रॉन है। और जब वाइब्रेशन हो गया है तो फ्री इलेक्ट्रॉन को यहां से यहां जाने में, मतलब वैलेंस बैंड से कंडक्शन बैंड में जाना आसान नहीं होगा, चला तो जाएगा बट आसान नहीं होगा। जिस तरीके से नॉर्मल तरीके से जब आसानी से जा रहा था उससे डिफिकल्ट हो जाएगा। मतलब यहां से यहां जो जाएगा ना, इलेक्ट्रॉन, उसको जाने में डिफिकल्टीज होगी, मतलब रेसिस्टेंस बढ़ जाएगा। देखो ध्यान से क्या हो जाएगा, रेसिस्टेंस बढ़ जाएगा, और जब रेसिस्टेंस बढ़ जाएगा तो करंट क्या हो जाएगा, डिक्रीज हो जाएगा। इसीलिए आप देखना, अगर सिंपल चीजों को समझना है ना, जैसे पानी को गर्म करते हो, पानी को कभी खौलाए होगे ना, चाय बनाए होगे, पानी को गर्म किए होगे, तो पानी का जो मॉलिक्यूल है वो वाइब्रेट करने लगता है। देखना पानी खोलने लगता है ना, तो उस, वो क्या करना है, वाइब्रेशन आ जाता है उसमें, मतलब वाटर का जो मॉलिक्यूल है वो क्या वाइब्रेट कर रहा है, तो उसको अगर मॉलिक्यूलर लेवल पर जाकर देखा जाए ना, तो उसके मॉलिक्यूल क्या हो रहा है, वाइब्रेट कर रहा है, कंपन हो रहा है उसके अंदर। यस, उसी तरह से जब हम टेम्परेचर बढ़ाएंगे ना, तो एल्युमिनियम का जो मॉलिक्यूल होगा क्या होगा, वाइब्रेट करने लगेगा। और उसके अंदर हम फ्री इलेक्ट्रॉन की बात कर रहे हैं, फ्री इलेक्ट्रॉन है, तो फ्री इलेक्ट्रॉन जो वैलेंस बैंड से कंडक्शन बैंड में जाएगा, उसको ये दिक्कत पैदा करेगी, इसी तरीके से फ्लो नहीं करने देगी। और जब ये फ्लो नहीं होता है, इसी वजह से यहाँ पे करंट का वैल्यू, करंट का अमाउंट डिक्रीज हो जाता है। इस बात को ध्यान रखिएगा। क्लियर है सभी को ये कॉन्सेप्ट? जल्दी से बता दीजिए। डन है सबको? डन है सबको यहां तक? जल्दी से बता देंगे सभी लोग। क्लियर? ये कंडक्टर का बात कर रहा हूं, ये सारी स्टोरी कंडक्टर के बारे में है। यहां तक डन है? यस। तो अब लिख दीजिएगा यहां पे क्या, यहां पे क्या लिखना है, इन केस ऑफ क्या, in case of metal when temperature increases the overlapping, overlapping तो बिल्कुल भी नहीं लिखना, यहां पे ओवरलैपिंग को हटा दो, ओवरलैपिंग को लिखना ही नहीं है, क्यों फालतू से ओवरलैपिंग नहीं है, सीधा, सीधा लिखना क्या, सीधा लिखो, सीधा सीधी बात लिखो, सीधा सीधी बात, घुमा के नहीं लिखना है। चीजों को समझने में जितना आसानी होगा ना, उतना ज्यादा आप आसान तरीके से चीजों को सोच पाओगे। यस, क्या लिखना है, in case of metal when temperature increases then resistance, resistance of conductor, conductor increases, increases, thus, thus current flow decreases. Note कर लो फटाफट से, फटाफट से नोट कर लेंगे सभी लोग। सर, किसी भी सुचालक पदार्थ का टेम्परेचर बढ़ाने पर उसका रेसिस्टेंस भी बढ़ जाता है। हाँ, मैं भी यही बोल रहा हूं, यस, मैं भी यही बोल रहा हूं बेटा। फिल्म फ्लो फोर के, यस, क्या खतरनाक नाम है ना तुम्हारा। <laughs> चलिए ध्यान से इधर आइए। अब बात करेंगे थोड़ा सा इंसुलेटर के बारे में। देखो इंसुलेटर क्या होता है बेटा, इंसुलेटर मतलब कुचालक, इसको हिंदी में क्या बोलते हैं, हिंदी में बोला जाता है कुचालक। सुचालक का उल्टा क्या होता है, कुचालक। क्या होता है, कुचालक। ध्यान से अभी बहुत सारे क्वेश्चन भी करने वाले हैं अपन लोग। इसमें क्या, I for insulator, I for ionic bond present होता है, याद रखना, I for insulator, I for ionic bond present होता है। इसके बाद देखो क्या, insulator have large energy gap that is the ten electron volt से लेकर कितना, फिफ्टीन इलेक्ट्रॉन वोल्ट। ध्यान से सुनना है, कितना, टेन इलेक्ट्रॉन वोल्ट से लेके फिफ्टीन इलेक्ट्रॉन वोल्ट। अब देखो यहाँ पे बच्चा कंफ्यूज है, यहाँ पे बच्चा कंफ्यूज है, सर ये कहीं पे टेन लिखा हुआ है सर, सर कहीं पे सिक्स इलेक्ट्रॉन वोल्ट लिखा रहता है, सर कहीं पे सेवन इलेक्ट्रॉन वोल्ट लिखा रहता है, कहीं पे एट इलेक्ट्रॉन वोल्ट लिखा रहता है, सर किस पे मैं विश्वास करूं सर? आप बता रहे हो टेन सर, मैंने बुक में पढ़ा है सिक्स सर, सर कोई बोलेगा सर मैंने तो सर एट पढ़ा था सर किसी बुक में, बड़ा दिक्कत है ना। यस देखो बेटा समझना है मेरी बातों को ध्यान से। एनर्जी बैंड गैप जो इंसुलेटर का जब बात किया जाएगा ना, ये बहुत कॉन्ट्राडिक्ट वाला बात है, आपको लॉजिकली समझना है इस चीज को। semiconductor का कितना होता है, जब हम semiconductor का ईजी का बात कर रहे हैं तो कितना होता है ये, ये लेस देन होता है। देखो अभी मैं बताऊंगा अभी, और मैं पहले बता दे रहा हूँ, लेस देन 1.1 से लेकर के कितना होता है, लेस देन 1.3 से लेकर के 1.5 से कम होता है, इलेक्ट्रॉन वोल्ट से कम होता है। यस, और अगर मैं कंडक्टर का बोल रहा हूँ तो कंडक्टर का कितना होता है, कंडक्टर का जीरो, जीरो इलेक्ट्रॉन वोल्ट होता है। यस, ओवरलैप होता है, दोनों ओवरलैप ही होता है। तो देखो 1.3 से 1.5, 2 से आगे चले जाओ, 2 3 से ले लो, 3 मान लो, थोड़ा आगे चल के बात करते हैं, 3 से आगे जितना भी है, 4 हो गया, 5 हो गया, 6 हो गया, 7 हो गया, 8 हो गया, 9 हो गया, 10 हो गया, 11, 12, 13, 14, 15, मतलब जो मेटल जीरो ही है, जो ये semiconductor से थोड़ा सा बड़ा हो जाएगा ना, वो सारे के सारे किसमें चला जाएगा, इंसुलेटर में चला जाएगा। तो सर इसका अगर बैंड डायग्राम आप बनाओगे तो कैसे बनाओगे, देखो ध्यान से देखना, इसका अगर मैं बैंड डायग्राम बनाऊं ना तो देखो ऐसे बनाऊंगा मैं इसका बैंड डायग्राम, किस तरीके से सर, इस तरीके से कुछ। ये है वैलेंस बैंड, देखो ये बना हुआ कंडक्शन बैंड इसका। अच्छा जी ऐसे बनाओगे सर, हाँ ऐसे ही बनाऊंगा। देखो ध्यान से देखना, ये है इसके बीच का गैप और इसको बोलेंगे क्या, एनर्जी बैंड गैप ईजी। और ये कितना होगा, ये होगा कितना, देखो ध्यान से, ये होगा क्या, ये होगा ग्रेटर देन सिक्स इलेक्ट्रॉन वोल्ट, तुम लिख दो बस। क्या होगा, ये सिक्स इलेक्ट्रॉन वोल्ट से ग्रेटर होगा। अब तुम लॉजिकली समझ के रखना, इसी को क्या बोलते हैं, इसी को कहीं कहीं लैंग्वेज के फॉर्म में क्या नैरो बोल दिया जाता है, नैरो वाइड। तो ये क्या है, ये वाइड है, नैरो तो उसमें होगा semiconductor में, अभी बता, बताऊंगा मैं। ये क्या है, ये ज्यादा वाइड है सर। ये क्या है, ये है कंडक्शन बैंड, देखना ध्यान से, ये क्या है, ये है वैलेंस बैंड। ये क्या है बेटा, ये है वैलेंस बैंड। तो क्या बोलते हैं इसका, इसका कैसा होता है, इसका जो बैंड होता है, एनर्जी बैंड कैसा होता है, ये वाइड होता है, वाइड बैंड होता है, वाइड बैंड गैप होता है। देखो ध्यान से, तो ये भी पूछता है क्या इंसुलेटर में कैसा होता है बैंड गैप, तो बोलना वाइड बैंड गैप होता है। देखो कितना चौड़ा है ना, ये क्या है, चौड़ा है, तो क्या होगा, ये वाइड बैंड गैप हो गया। मेटल में क्या होता है, ओवरलैप होता है, इसमें वाइड बैंड गैप हो गया। कितना हो गया, ग्रेटर देन सिक्स इलेक्ट्रॉन बोलते हो, चाहे टेन बोलो, चाहे फिफ्टीन बोलो, चाहे एट बोलो, चाहे नाइन बोलो, चाहे इलेवन बोलो, सब चलेगा, कोई दिक्कत नहीं होगा। देखो ध्यान से, डन है सबको।
सर सुपर कंडक्टर क्या होता है? सुपर कंडक्टर ये सुपर वाली बात हो गई, उसके बारे में नहीं समझना है, पहले ही समझ लो क्या वो अपने समझ के बाहर की बात है, उसके बारे में नहीं समझना है अभी। क्लियर? वो अपने समझ से परे की चीज है, उसके बारे में मत समझना अभी। डन। चलिए आइए, ये हो गया सर इतनी बातें। अब देखो ध्यान से यहां पे समझना, यहां क्या लिखा है, in case of insulator energy band gap EG is so high that no electron can go from valence band to conduction band, that means free electron concentration is zero and therefore conductivity is also zero. इसीलिए तो बोलते हैं ना क्या सर, सर करंट फ्लो ही नहीं करता है इंसुलेटर में, देते रहो पावर सप्लाई, लगाते रहो बैटरी, लगाते रहो तुम सप्लाई, करंट ही नहीं फ्लो करता है। क्योंकि इसके बीच का देखो ध्यान से, इसके बीच में जो यहां पे जो इलेक्ट्रॉन है ना, इसको इतना एनर्जी चाहिए, इतना एनर्जी चाहिए, इतना इतना, इससे ज्यादा। अब जब सिक्स इलेक्ट्रॉन वोल्ट का एनर्जी दोगे, बढ़ाते जाओ टेम्परेचर, बढ़ाते जाओ टेम्परेचर, जब एक क्यूरी टेम्परेचर को क्रॉस कर जाओगे 800 डिग्री केल्विन, 900 डिग्री केल्विन, 1000 डिग्री केल्विन दोगे ना, तो हो सकता है इसमें भी करंट फ्लो कर जाए। तो ये प्रैक्टिकली पॉसिबल नहीं है, इसीलिए यहाँ पे करंट फ्लो नहीं करता प्रैक्टिकली। जहां रूम टेम्परेचर बोलते हो इसके अराउंड में यहाँ पे करंट नहीं फ्लो करता है, इसीलिए हम इसको इंसुलेटर बोल देते हैं। क्लियर है सबको? क्वेश्चन भी कराएंगे बेटा, सब कुछ कराएंगे, पहले पढ़ाएंगे तभी तो क्वेश्चन कराएंगे ना बेटा। हो सकता है आप पढ़े हैं तो आपको लगता है सर हमारे काम का चीज है, बट आपको रिवीजन करना दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट। मैं बार बार बोल रहा हूं, प्रैक्टिस प्रैक्टिस प्रैक्टिस। अगर विराट कोहली आज विराट कोहली है, इसके पीछे एक ही चीज है, दैट इज द प्रैक्टिस. जितना अच्छा प्रैक्टिस करो, करोगे उतना ज्यादा एग्जाम में क्वेश्चन करोगे। लेकिन ये सारी चीजें आपको रिकॉल करना है, बार बार रिकॉल करना है। इसीलिए तो क्रैश कोर्स उस सारे बच्चों के लिए हेल्पफुल होगा जो बच्चा फ्रेशर है, जो बच्चा पढ़ा हुआ है, सबको देखना है और हर चीज को ध्यान से सुनना है, सारा चीजें दिमाग में छप जाएगा। क्वेश्चन लगाओ, देखो कैसे नहीं लगता है क्वेश्चन, बहुत बेहतरीन वे में लगने वाला है क्वेश्चन। डन है। चलिए अब आइए ध्यान से यहां पे आइए, अब बात करेंगे semiconductor का। यस, और इसके बाद क्वेश्चन पे तुरंत क्वेश्चन पे चलेंगे, टेंशन मत लो। ये क्या है अपना, ये है semiconductor. बस दस मिनट दो फिर क्वेश्चन पे चले जाएंगे। ये क्या बोल रहा है सर, इसमें कौन सा पहले बॉन्ड प्रेजेंट होता है, ये दो ध्यान से। इसमें क्या होता है, कोवैलेंट बॉन्ड। क्या होता है, covalent bond present in, present in semiconductor. Semiconductor में कौन सा बॉन्ड प्रेजेंट हो, होता है भैया जी, ये होता है सर कोवैलेंट बॉन्ड, जिसको बोलते हैं सहसंयोजी बंधन, साझेदारी वाली चीजें। यस, आपका दोस्त और आप, मान लो आप दोनों रूममेट हो, तो रूममेट के बीच में क्या होता है, मान लो आप कोई चीज लेने गए, आपका दोस्त कोई चीज लेने गया, मान लो आपके पास उस समय में उतना बजट नहीं है, आपके पास उतना पैसा नहीं है, तो दोस्त बोलेगा यार मैं दे देता हूँ, टेंशन मत लो, ले लो ना, कोई दिक्कत नहीं है। बट जब कभी दोस्त को काम आया, तुम्हारे पास पैसे हैं, मान लो तुम्हारे पास अभी बजट है तुम्हारे पास, तुम बोलोगे दोस्त ले लो, ले लो, कोई दिक्कत नहीं है, मैं हूं ना, कोई दिक्कत नहीं। तो ये जो साझेदारी होती है ना, ये जो सहसंयोजन बंधन जो बन रहा है ना, यस, ये चीज कैरी होता है। और semiconductor के अंदर में यही कोवैलेंट बॉन्ड प्रेजेंट होता है, तभी जाके ये semiconductor semiconductor कहलाता है। यस, देखो ध्यान से, तो क्या, और इसका कंडक्टिविटी का बात करेंगे तो क्या होगा, conductivity of semiconductor lie between conductor और इंसुलेटर। यस, ये इसका कंडक्टिविटी कंडक्टर और इंसुलेटर के बीच में लाई करता है। अगर मैं बात करूंगा 300 डिग्री केल्विन पे तो ये बन जाता है कंडक्टर। अगर मैं बात करूंगा 0 डिग्री केल्विन पे तो ये क्या होता है, इंसुलेटर होता है। देखो ध्यान से, समझ में आ रहा है सभी को? यस। इसके बाद देखो क्या इसमें लिखा है, semiconductor have covalent bond, already बता दिया हूं मैं, कोवैलेंट बॉन्ड होता है ऑलरेडी बता दिया हूं। अब देखो ध्यान से, अब क्या होता है, क्या है लिखा हुआ है, generally energy band gap valence band and conduction band of semiconductor is less than, देखो लेस देन कितना, 1.3 से 1.5 तक लिखा हो। यस सर, अब इसके बीच में क्या, यहां पे बना दो सर एनर्जी बैंड गैप। देखो ध्यान से, स्पेस भी इसलिए रखा हूं मैं, एनर्जी बैंड गैप बनाना पड़ेगा ना, बिल्कुल बनाना पड़ेगा। ध्यान से देखिएगा, यहाँ पे, यहाँ पे जब बनाओगे ना बेटा, यहाँ पे देखो ये, ये दिख रहा है सभी को, ये क्या है, ये है अपना कंडक्शन बैंड। ध्यान से देखना, ध्यान से। और ये क्या है अपना वैलेंस बैंड। एक बार सभी लोग कमेंट करके मुझे बता देंगे कितने लोग यहाँ पे बीटेक वाले हैं, कितने लोग डिप्लोमा वाले हैं, एक बार जल्दी से कमेंट कर देंगे। और जो दोनों वाले हैं वो कमेंट करेंगे बोथ। जल्दी से कमेंट बॉक्स में बता दो एक बार। सर क्या करोगे, करूंगा ना, जल्दी से कमेंट करके बता दो एक बार। ये ईजी कितना है, ईजी होगा लेस देन कितना, 1.3 इलेक्ट्रॉन वोल्ट से लेकर के 1.5 इलेक्ट्रॉन वोल्ट। फटाफट से कमेंट कर देंगे सभी लोग, डिप्लोमा बीटेक और जो दोनों है दोनों कर देंगे कमेंट। यस, ये है आपका, देखो ध्यान से, ये किसका है, ये है बैलेंस बैंड और कंडक्शन बैंड के बीच का gap, that is the 1.3 electron volt से 1.5 इलेक्ट्रॉन वोल्ट। यस, तो ये है आपका क्या, ये है semiconductor का energy band gap. Yes, BTech diploma, diploma BTech, क्या बात है, बोथ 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 वाले, डिप्लोमा वाले लीड कर रहे हैं, बहुत बढ़िया, क्या बात है, क्या बात है, क्या बात है, बहुत बढ़िया। तो ये क्या है, ये है semiconductor का कंडक्शन, क्या energy band gap, conduction band और बैलेंस बैंड। यस, अब देखो ध्यान से, अब यहां पे अगर क्या पूछ लेगा, देखो यहां पे पूछ लेगा क्या, at T equal to zero degree kelvin, क्या T equal to zero degree kelvin, मैंने आपको ऑलरेडी बता रखा है, the concentration of electron in conduction band and the concentration of holes in valence band is zero. देखो ध्यान से, क्या है जीरो, मतलब ना ही इलेक्ट्रॉन है भैया और ना ही होल्स है भैया। तो सर ये इलेक्ट्रॉन और होल्स ये क्या हो गया सर, होल्स नहीं पता चल रहा है। अभी बस इतना ही समझना, जहां पे इलेक्ट्रॉन रहता है वहां से अगर इलेक्ट्रॉन मूव करके दूसरे जगह चला जाता है, कहीं और चला जाता है, तो वहां जो खाली स्पेस बचता है ना, उसी को बोल दिया जाता है होल्स। यस, तो जितना इलेक्ट्रॉन पे नेगेटिव चार्ज होता है उतना ही होल्स पे पॉजिटिव चार्ज होता है। सिमिलर, जितना उस पे नेगेटिव चार्ज उतना ही पॉजिटिव चार्ज। तो सर ये प्रोटॉन वाला खेल है क्या? नहीं नहीं नहीं, नहीं। प्रोटॉन कभी भी फ्लो नहीं करेगा क्योंकि ये न्यूक्लियस के अंदर होता है, इस बात को ध्यान रखना। प्रोटॉन कभी भी फ्लो नहीं करता क्योंकि न्यूक्लियस के अंदर होता है, वो अलग चीज है। यहां मैं इलेक्ट्रॉन का बात कर रहा हूं और यहां जो अब इलेक्ट्रॉन मूव कर जाता है एक जगह से दूसरे जगह, तो वहां पे जो वैकेंसी क्रिएट होता है, आगे पढ़ाऊंगा मैं, उसी को बोलते हैं होल्स। यस, तो इलेक्ट्रॉन का जो रहने का जगह है, अगर कोई पूछेगा इलेक्ट्रॉन के घर का एड्रेस क्या है, इलेक्ट्रॉन कहां रहता है, तो आप बोलोगे इलेक्ट्रॉन कंडक्शन बैंड में रहता है। कोई बोलेगा होल्स कहां रहता है, तो आप बोलोगे होल्स जो है वो वैलेंस बैंड में रहता है। क्लियर सभी को? यस, देखिए ध्यान से, तो यही बोल रहा है कंसंट्रेशन ऑफ इलेक्ट्रॉन, मतलब कंडक्शन बैंड में कितना इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट है, जीरो। बैलेंस बैंड में कितना होल्स प्रेजेंट है, जीरो। कब? जीरो डिग्री केल्विन पे। इसीलिए ये कैसा बिहेव करता है, ये बिहेव करता है इंसुलेटर। ये क्वेश्चन एग्जाम में SSC JE में पूछा हुआ है, तो याद रहे क्यों कैसे, सब याद होना चाहिए आपको। डन है सभी को? चलिए अब चलते हैं आगे। अब सर जब हम रूम टेम्परेचर पे बात करेंगे at a T equal to 300 degree kelvin पे, तब क्या होगा? Free electron concentration in conduction band and hole concentration in valence band. Due to this semiconductor has some conductivity, कुछ ना कुछ इसका कंडक्टिविटी होगा और यही कंडक्टिविटी के वजह से ये बिहेव करता है क्या, कंडक्टर। क्योंकि अब देखो ना, अब जब रूम टेम्परेचर पे गए ना, तो यहाँ पे कंडक्शन बैंड में भी कुछ इलेक्ट्रॉन मिला, मिला ना, जिसको बोले पार्शियली फिल्ड है। यस, बैलेंस बैंड में कुछ मिला, होल्स, यस, ये भी था कुछ, तो मतलब कुछ ना कुछ चार्ज कैरियर प्रेजेंट है। जब इलेक्ट्रॉन फ्लो करता है तब भी करंट फ्लो करता है, जब होल्स फ्लो करता है तब भी करंट फ्लो करता है। इस बात को ध्यान रखिएगा। इसीलिए एक बोला जाता है semiconductor में जब करंट फ्लो करता है इसके लिए दोनों रिस्पॉन्सिबल है, इलेक्ट्रॉन भी रिस्पॉन्सिबल है और होल भी रिस्पॉन्सिबल है। इसीलिए ध्यान रखिएगा, करंट फ्लो अगर पूछा जाए semiconductor में किसके वजह से होता है, तो आपको टिक करना है इलेक्ट्रॉन के वजह से भी और होल्स के वजह से भी, और ये एग्जाम में क्वेश्चन पूछा गया है। अगर पूछा जाएगा होल्स कहाँ पाया जाता है, तो होल्स केवल semiconductor में पाया जाएगा, कंडक्टर में, इंसुलेटर में कभी भी होल्स नहीं पाया जाएगा। इस बात को ध्यान रखिएगा। डन है। ये एक एक वर्ड पे एक एक क्वेश्चन SSC JE में आया हुआ है और मैं अभी सारे क्वेश्चन कराऊंगा, आपको टेंशन नहीं लेना। डन है सबको? चलिए आइए ध्यान से आगे बढ़ते हैं। अब एक नोट लिख लो। नोट में क्या लिखा गया है? In silicon semiconductor higher energy band gap, higher will be melting point and higher melting point signifies the high power handling capacity. कुछ भी सर, ये कैसे समझ में आएगा मुझे? याद करना नहीं, नहीं याद नहीं, कृष्णा सर रहते हुए याद करना पड़ जाएगा फिर तो भाई दिक्कत है ना।
याद तो मैं खुद नहीं किया हूं तो तुम्हें कहां से करवाऊंगा याद, मुझे खुद नहीं याद तो तुम्हें कहां से याद करवाऊं। देखो ध्यान से, ये क्या है सिलिकॉन, ये क्या है जर्मेनियम, ये क्या है जीरो डिग्री केल्विन, ये क्या है थ्री हंड्रेड डिग्री केल्विन। यहाँ पे कितना होता है one point two one electron volt, यहाँ पे कितना होता है one point one electron volt, यहाँ क्या होता है zero point seven eight electron volt, यहाँ क्या होता है zero point seven two electron volt. देखो ध्यान से, अब ये सिलिकॉन और जर्मेनियम दोनों semiconductor में कंपैरिजन चल रहा है, यस। तो सिलिकॉन का क्या है, ज्यादा है एनर्जी बैंड गैप, मतलब इसको ज्यादा एनर्जी की जरूरत पड़ेगी। इसको देखो ज्यादा की एनर्जी जरूरत, अगर मैं बात करूंगा यहाँ पे इससे कंपैरिजन में तो इसको ज्यादा चाहिए होगा। मतलब अगर सिलिकॉन का बात करूं, जर्मेनियम का बात करूं, तो सिलिकॉन को ज्यादा एनर्जी की जरूरत पड़ेगी एज कंपेयर टू जर्मेनियम। इसीलिए यहाँ पे लिखा हूं in silicon semiconductor higher energy band gap, देखो हायर है, इसके कंपेरिजन में हायर है, yes. Higher energy band gap, higher will be melting point. जब एनर्जी बैंड गैप हाई है तो सिंपल सी बात है ये ज्यादा टेम्परेचर पे जाएगा भी, टेम्परेचर भी ज्यादा झेलने का कैपेसिटी है, यस। तो क्या होगा इसका, higher will be melting point, temperature भी ज्यादा लगेगा, higher will be melting point. और जब किसी चीज का मेल्टिंग पॉइंट हायर होगा, इसका मतलब सिंपल सी बात है उसके पा-, उसके पास जो पावर झेलने की कैपेसिटी है, टेम्परेचर झेलने की जो कैपेसिटी है, ये भी हाई होगा। ये लिखा high melting point signifies high power handling capacity. और आगे चल के मैं आपको ये बताने वाला हूं जो पावर हैंडलिंग कैपेसिटी जो होता है वो सिलिकॉन में और जर्मेनियम में सिलिकॉन का अधिक होता है। कितना अधिक होता है, कितना टेम्परेचर तक झेल सकता है, ये भी बताऊंगा, बट अभी बस इतना समझिए सिलिकॉन और जर्मेनियम में सिलिकॉन का पावर झेलने का कैपेसिटी जो है ये अधिक होता है as compare to germanium. Yes, यही चीज मैं नोट में लिखा हूं क्योंकि यहां से भी कभी-कभी क्वेश्चन पूछने के चांसेस है। डन है, डन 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 डन। अब हम करेंगे दस मिनट तक खतरनाक प्रैक्टिस। रेडी है सभी लोग? एक बार खतरनाक कमेंट बॉक्स में एनर्जी दिखा दो। रेडी है सभी लोग? जल्दी से फास्ट कमेंट बॉक्स में एनर्जी दिखना चाहिए। हो गया है आज का थ्योरी वाला पार्ट कंप्लीट है। अब करेंगे हम क्वेश्चन। आ जाओ जल्दी से, और क्वेश्चन में फटाफट से आंसर देना स्टार्ट करेंगे सभी लोग। देखो कैसे क्वेश्चन को निपटाते हैं। पहला क्वेश्चन दिख रहा है, क्वेश्चन देखो, आंसर करो जल्दी से। टाइमर स्टार्ट कहाँ गया भाई, टाइमर टाइमर, यस, तीस सेकंड का टाइम, क्वेश्चन स्टार्ट है। जल्दी से बताओ, फटाफट से आंसर देना स्टार्ट करो। रुकना नहीं, नहीं चाहिए चैट बॉक्स, दिल के साथ आंसर आना चाहिए फटाफट फटाफट फटाफट। क्या बोल रहा है ये? ये बोल रहा है क्या, a semiconductor generally has dash valence electron पूछ रहा है। शुरू से बता रहा हूं वैलेंस इलेक्ट्रॉन कितना होता है, चार। खत्म नहीं हुआ गेम। अगर कंडक्टर पूछेगा तो सर, कंडक्टर पूछ लिया तो, तो कितना होगा, वैलेंस इलेक्ट्रॉन लेस देन फोर करेंगे सर। और अगर इंसुलेटर का पूछ लिया तो, तो क्या लिखेंगे? वैलेंस इलेक्ट्रॉन ग्रेटर देन 4 लिखेंगे, इसको भी ध्यान रखना बेटा। क्लियर है सभी को? कौन सा ऑप्शन टिक करेंगे? C option is the right option. Done है सभी को। देखो ये है सच्चाई, 96.96.61% बच्चों का करेक्ट है। ये है लीडर बोर्ड, क्रिस गोयल टॉप है, विक्रम, ऐश्वर्या, करण, अर्चना, ये सारे बच्चे हैं। यस, नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने ये रहा, जल्दी से आंसर दीजिए फटाफट से। ये क्या बोल रहा है? In a semiconductor the energy gap between valence band and conduction band is about, yes very important, 5 electron volt, 10 electron volt, 15 electron volt, 1 electron volt. जल्दी से बताओ आंसर, ध्यान से बताना बेटा, क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ना इज द फर्स्ट प्रायोरिटी। जल्दी जल्दी फटाफट से क्या बोल रहा है सर? semiconductor में, in a semiconductor the energy gap, yes, तो क्या बोला हूं, एनर्जी गैप कितना होता है? लेस देन होता है 1.3 इलेक्ट्रॉन वोल्ट से लेकर के 1.5 इलेक्ट्रॉन वोल्ट से कम होता है सर। तो कम क्या है? 5 नहीं होगा, 10 नहीं होगा, 15 नहीं होगा, यही तो होगा, कम में तो यही है सर। डी ऑप्शन को टिक करूंगा बिना टाइम गवाए। 87% बच्चों का, इसका मतलब समझे थे, इसका मतलब इतने बच्चों ने इस कॉन्सेप्ट को अच्छे से समझ के लगा चुका है, बाकी बच्चे लगा नहीं पा रहे हैं। Yes, this is very important, मैं यही समझूंगा। और यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, जल्दी से बताएंगे सभी लोग। क्या बात है। As a general rule holes are found in, holes कहां पाया जाता है? धातु में, मेटल में, semiconductor अर्धचालक में, इंसुलेटर, जल्दी से बताओ, रेसिस्टेंस मटेरियल, जल्दी से बताओ फटाफट से। होल्स कहां पाया जाता है मेरे दोस्त? सर होल्स semiconductor में सर, अभी तो बताया था आपने semiconductor, कौन सा ऑप्शन है? बी ऑप्शन। 93% देख लो ध्यान से। यस, आ जाओ आ जाओ, ध्यान से, ध्यान से आना, ध्यान से बेटा। देखो SSC JE में तुम्हें लगता होगा सर ऐसे ही बोल रहे, SSC JE में क्वेश्चन देखो 17 में पूछा गया है। देखो क्वेश्चन SSC JE का क्वेश्चन देखो, पोल में जवाब देने के लिए आपको शुरुआत में मैं बताया था रजिस्टर करना पड़ेगा आपको, तब जाके दोगे। बाकी आप चैट बॉक्स में लिखते जाइए, अभी कल रजिस्टर कर लीजिएगा, अभी लास्ट में दिखा दूंगा आपको कहाँ जाना है, आप रजिस्टर कर लीजिएगा वहां पे और आराम से वहां दीजिएगा। जल्दी से बताओ, देखो SSC JE में मॉर्निंग शिफ्ट में 1 मार्च 2017 को पेपर हुआ था, आज 1 अप्रैल है यार, देखो एक महीना 17 है सर, कोई नहीं, 24 चल रहा है, इस बार भी तो पेपर होगा ना फोर्थ फिफ्थ सिक्स जून को, या थोड़ा सा आगे होगा अगर ज्यादा से ज्यादा होगा तो। देखो क्या दोगे, semiconductor में कौन सा बॉन्ड होता है? अभी अभी पढ़े हैं सर, कौन सा बॉन्ड? कोवैलेंट बॉन्ड। ये मेटालिक बॉन्ड किसमें होता है? मेटल में होता है सर। मेटल बोल देंगे या इसी को बोल देंगे क्या, कंडक्टर बोल देंगे सर। देखो ध्यान से, इसको क्या बोलेंगे? इंसुलेटर में आयनिक बॉन्ड होता है। देखो बनेगा पेपर, अरे बनेगा पेपर, कौन सा ऑप्शन टिक करेंगे? बी ऑप्शन। देखो 98% बच्चे इस क्लासरूम से होने वाले हैं इस बार एग्जाम में, जिसका सिलेक्शन होगा। देखो ध्यान से, 98.7% बच्चे हमारे क्लासरूम का होगा। सच बता रहा हूं, लास्ट ईयर क्रैश कोर्स से इतने बच्चे से सिलेक्टेड हुए हैं ना, इतने बच्चे सिलेक्टेड जो रिजल्ट के एक महीना के बाद तक आ रहा है मैं से, सर मेरा सिलेक्शन हो गया सर, मैंने क्रैश कोर्स पढ़ा था सर, मैंने क्रैश कोर्स का वीडियो देखा था सर। यस बता रहा हूँ, बस चीजों को बस फॉलो कर लेना बेटा, मजा आ जाएगा। एग्जाम के बाद जब रिजल्ट आएगा ना, तुम थैंक यू बोलना भूलोगे नहीं, इतना थैंक यू बोलोगे। बस चीजों को अच्छे से फॉलो कर लेना आप। यस आइए ध्यान से, इसका आंसर बताइए सभी लोग। देखो ये सारे क्वेश्चन एसएससी ssc je में पूछा गया। देखो 2 मार्च मॉर्निंग शिफ्ट में हुआ था SSc JE का पेपर। ये बोल रहा है a germanium atoms contains 4 valence electron, 6 valence electron, 4 proton, 6 proton. क्या होगा बेटा जल्दी से बताओ, जल्दी से जल्दी से बताएंगे सभी लोग। अपने आप कुछ नहीं करना है, अपने आप एक क्वेश्चन बोलेगा। Germanium, germanium atomic number 32, yes 2 8 18, लास्ट में तो 4 ही होगा बैलेंस इलेक्ट्रॉन, 4। <laughs> ये ऑप्शन टिक कर दीजिए सर। 92.31% इस क्वेश्चन का आंसर जो देगा इस क्लासरूम का बच्चा होगा भाई, इस क्लासरूम का बच्चा। डन है सभी को? यस, जल्दी से बताओ आंसर इसका। क्या बोल रहा है? Forbidden energy gap between valence band and conduction band is least. Least मतलब कम होता है, कम, छोटा, कम। इन केस ऑफ किसमें किसका होता है? माइका, माइका पेपर अभ्रक टाइप का जो होता है, यस, इंसुलेटर का जो होता है। प्योर सिलिकॉन अच्छा, प्योर जर्मेनियम अच्छा, इंप्योर सिलिकॉन अच्छा, मिलावट है कुछ तो बोल रहा है कम किसमें होगा बेटा। देखो ये तो इंसुलेटर है और इंसुलेटर का तो अधिक ही होता है ना। एनर्जी बैंड गैप क्या होता है इंसुलेटर का? ईजी का वैल्यू कितना होता है? ग्रेटर देन देखो 6 इलेक्ट्रॉन वोल्ट, वोल्ट नहीं इलेक्ट्रॉन वोल्ट। ये तो अधिक ही हो गया सर, ये तो ज्यादा ही हो गया सर, अधिक ही हो गया। यस, अगर मैं बात करूंगा, ये देखो सिलिकॉन का तो कितना होता है 1.1 इलेक्ट्रॉन वोल्ट होता है ईजी का वैल्यू। इसका अगर बात करेंगे तो कितना होता है 0.72 इलेक्ट्रॉन वोल्ट होता है, यही तो होता है, देखो ना ध्यान से, यही होता है। और ये इंप्योर सिलिकॉन है, मतलब जो प्योर सिलिकॉन है ना उसमें doping कर दिए हैं सर, उसमें क्या कर दिए हैं, उसमें इंप्योरिटी ऐड कर दिए हैं। उसमें जब इंप्योरिटी ऐड कर दोगे ना तब ये बन जाता है इम्प्योर semiconductor, इम्प्योर सिलिकॉन। पक्का जब doping ऐड करते हैं ना तो इसका कंडक्टिविटी बढ़ जाता है, और कंडक्टिविटी बढ़ता है मतलब एनर्जी बैंड गैप कम होता है। पक्का यहाँ पे एनर्जी बैंड गैप कम है, और कम मतलब सबसे कम इसी का है बेटा, इंप्योर है ना तो सबसे कम इसी का होगा, और इसीलिए D is the right answer हो जाएगा। क्या होगा यहाँ पे? D is the right answer. देखो ध्यान से, 44 हो गए ना ढेर <laughs> हो गए ना ढेर यहाँ पे, देखो ध्यान से कितना 44.74% is the right answer from this classroom student. Done है सभी को? चलिए आइए ध्यान से, इसका आंसर दो भाई। देखो सब SSC JE का क्वेश्चन है, मैं कुछ नहीं अपने तरफ से लेकर आया, ये सब SSC JE का पूछा हुआ क्वेश्चन है। क्या बोल रहा है देखो, ये 17 में पूछा गया, 2 मार्च को इवनिंग शिफ्ट में पूछा गया है। If an atom loses one और मोर इलेक्ट्रॉन it becomes, जब इलेक्ट्रॉन लूज करता है कोई एटम, देखो ध्यान से, कोई एटम है और इलेक्ट्रॉन दे रहा है, इलेक्ट्रॉन अपने पड़ोसी को जरूरत है दे रहा है, तो इस पे क्या हो जाएगा, इस पे पॉजिटिव चार्ज आ जाएगा। मान लो ए है तो ए प्लस हो जाएगा, और ये बी ले रहा है तो बी पे माइनस हो जाएगा। तो क्या बोल रहा है, ये इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल होगा क्या, इलेक्ट्रिकली पॉजिटिव चार्ज होगा क्या, इलेक्ट्रिकली नेगेटिव होगा क्या, और न्यूट्रल आयन होगा क्या। ये दे रहा है और देने के बाद क्या पॉजिटिव, तो क्या हो जाएगा, ये इलेक्ट्रिकली पॉजिटिव हो जाएगा। देखो ध्यान से कौन सा ऑप्शन हो जाएगा यहाँ पे, B is the right answer. देखो करेक्ट। चलिए तो ये है हमारे टॉपर क्लास के, ये देखिए ध्यान से, करण आज के टॉपर रहे। इसके बाद गुंजन, राजश्री, क्या बात है बेटा, अर्चना, प्रेमानंद, पिंटू, बहुत बढ़िया बेटा, पिंटू लगे हुए हैं हमारे लास्ट टाइम से। इस बार बेटा बेहतरीन परफॉर्म करना है, इस बार बहुत उम्मीद है आप लोगों से। यस, कुछ बच्चे हमें हमारे पुराने हैं, जैसे ये इनको जानता हूँ मैं, पुराने स्टूडेंट। प्रेमानंद भी है, बहुत अच्छा स्टूडेंट, पिंटू भी है, बहुत बढ़िया, ये ऐश्वर्या बहुत बढ़िया, ये अच्छा करना है बेटा तुम लोगों को। यस, सूरज सिंह हो गया, बहुत बढ़िया स्टूडेंट है, इन लोगों का रिजल्ट आना चाहिए। वर्षा हो गया, अंशुल हो गया, यस देखो ध्यान से, ये सारे बच्चे हैं जिन्होंने अपना रैंक देख लो कहाँ कहाँ गया। यस, ये सबसे उम्मीद है बेटा, तुम लोग उम्मीद पे खरा उतरना है इस बार। यस देखो ध्यान से, ये सारे बच्चे हैं। ये विक्रम देखो बेटा, तुम बोले थे टाइम पास कर रहे हैं, क्यों टाइम पास करेंगे बेटा ये बताओ, हमारे पास फालतू टाइम है नहीं, हमें भी रेस्ट करने में अच्छा लगता है। यस, तो आप पहले देखो, आप चीज़ों को देखते हो हाइपर हो जाते हो, नहीं इतना जल्दी नहीं। अब हम सब्जेक्ट स्टार्ट भी नहीं किया, बोले टाइम बर्बाद हो जाए, क्यों टाइम बर्बाद करूंगा ये बताओ। हम सब्जेक्ट का नाम लिखेंगे basic electronics, नहीं सर हमको नहीं पढ़ना है सर, क्योंकि आपका ये नेचर है। तो आप इस चीज़ को मत ऐसे मत किया कीजिए, आप चीज़ों को करो, पहले देखो, डेफिनेटली आपको सीखने को मिलेगा। देखो सीखने को मिला, अगर तुम्हें चीज़ें आता तो तुम ऊपर जाते बेटा। ये जो है ना, ये, ये जो चौ-, 44 नहीं होता, ये 4 पे लाइक करता, समझिए इस बात को। यस, इसको ऊपर करना है आपको, और आप बहुत अच्छे स्टूडेंट हैं, आप भी लाओगे रिजल्ट, आप भी वैसे स्टूडेंट हो जिसपे हमें ट्रस्ट है, हमारी पूरी टीम को ट्रस्ट है। यस, और ये सारे बच्चे हैं जो एग्जाम में बेहतर करेंगे, बट कंसिस्टेंट रहना आपके लिए बेहद इंपॉर्टेंट है। तो ये सारे देख लेना, ये सारे बहुत सारे बच्चे हैं जो कि इसमें है। यस, ये सारी चीजें इसको देख लीजिएगा आप लोग। अब देखो ध्यान से, अब कोई बच्चा बोल रहा था सर हम सर कहाँ पे जाके ये करेंगे, कहाँ पे आंसर देंगे, तो देख लो ध्यान से, दो चीजें बता रहा हूं इंपॉर्टेंट। क्लास कैसा लगा एक बार कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा, जो बच्चे ऑफलाइन देख रहे हैं वो बच्चे भी कमेंट करके जरूर बताएंगे कैसा लग रहा है क्लास। ये तो पहला क्लास था, अभी आने वाला और भी क्लास बेहतरीन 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 होने वाला है। यहां पे जाके यूनिटी पे जाके ये इसका लिंक है, यहां पे रजिस्टर कर लीजिएगा, ये सारा चीज का आप बेनिफिट ले पाओगे आराम से। यस, इस चीज में सर इसका पीडीएफ कहां मिलेगा, इसका पीडीएफ के लिए आपको Krishna sir PW Telegram channel join करना पड़ेगा। यस, और दूसरा चीज पीडब्ल्यू ऐप भी आपको अपने मोबाइल में डाउनलोड कर लेना है। गूगल प्ले स्टोर पे जाओगे, पी डब्ल्यू लिखोगे, आ जाएगा ऐप। और ऐप पे आप लोगों ने इतना प्यार दिया है, इतना प्यार दिया है, उसको इंस्टॉल कर लेना और रखना है, उस पर भी सारा पीडीएफ मिल जाएगा आपका। ओके, अब चलते हैं लास्ट में, और लास्ट में इसको बाइंड अप करते हैं। ओवरऑल क्या क्या पढ़े एक बार देख लेते हैं चीज़ों को। यस, तो अगर मैं समरी करना चाहूँ, आज के क्लास का समरी देखना चाहूँ, तो यस, क्या क्या पढ़ाया हूँ मैं। सबसे पहले, सबसे मैंने पढ़ाया सबसे पहले क्या, एटॉमिक स्ट्रक्चर के बारे में बात किया। एटॉमिक स्ट्रक्चर क्या होता है, एटम का ऑर्डर साइज क्या होता है, एटम के अंदर क्या क्या चीजें होता है, सारी चीजों के बारे में बात किया। यस, फिर मैंने बात किया किसके बारे में, फिर बेसिक जो टर्म होता है, वैलेंस इलेक्ट्रॉन क्या होता है, एनर्जी बैंड क्या होता है, ये सारा चीजों के बारे में देखा अपन लोगों ने। यस, फिर मैंने बात किया क्या, क्लासिफिकेशन ऑफ मटेरियल के बारे में दो तरीका से पढ़े आज, वैलेंस इलेक्ट्रॉन के बिहाफ पे भी पढ़े अपन, क्लासिफिकेशन ऑफ मटेरियल कैसा होता है ये भी पढ़े हैं। और कमेंट बॉक्स में दिल की बौछार चाहिए, रुकना नहीं चाहिए, मैं लिख रहा हूं तब तक। ये देखो ध्यान से, ये क्या हो गया, ये हो गया फ्री इलेक्ट्रॉन, ये फ्री इलेक्ट्रॉन हो गया, यस, ये फ्री इलेक्ट्रॉन हो गया, और ये हो गया क्या, और ये हो गया band diagram. Yes, band diagram, दोनों के बिहाफ पे कैसे करते हैं क्लासिफिकेशन मटेरियल का, ये दोनों चीज मैंने आपको बता दिया है। यस, और एट लास्ट मैंने बताया आपको क्या, क्वेश्चन प्रैक्टिस। यस, क्वेश्चन को प्रैक्टिस कराया, इसमें पी वाई क्यू क्वेश्चन भी था। यस, नेक्स्ट क्लास में और भी चीजें हम बेहतरीन बेहतरीन पढ़ने वाले हैं semiconductor physics में। semiconductor का मेन पार्ट पढ़ेंगे अपन लोग, और मेन पार्ट के साथ साथ आगे की चीजें भी, फर्मी एनर्जी लेवल क्या होता है, सारी चीजों को कवर करेंगे। क्योंकि देखो हमारे पास क्या, हमारे पास आज तो फर्स्ट, फर्स्ट अप्रैल है, फर्स्ट अप्रैल से लेकर के अपने पास सिक्स अप्रैल तक टाइम है। मेरे पास ट्वेल्व आवर मिला है, देखो ये, ये हमारे पास ट्वेल्व आवर है, और आपके जिंदगी का बारह घंटे मांग रहा हूँ यार, कौन सा हम जिंदगी का बारह दिन मांग रहा हूँ, मैं बारह घंटे मांग रहा हूँ आपसे, ट्वेल्व आवर केवल दे दो मुझे। अगर आप बारह घंटे दे दिए ना, मैं बता रहा हूँ basic electronics में पचानवे परसेंट से प्लस स्कोर करोगे आप एग्जाम के अंदर। यस, चाहे आप फ्रेशर स्टूडेंट हो, चाहे आप किसी भी बैच से पढ़ रहे हो, चाहे हमसे पढ़े हो, अशोका बैच, अभय बैच, कहीं से भी कोई बैच से पढ़े हो ना, आप अगर इस क्लास को देख रहे हो, इस क्लास के हर एक बातों को सुन रहे हो ना, तो आप बिलीव मानो एग्जाम में क्वेश्चन करके डेफिनेटली आने वाले हो, सीखने वाले हो। बट केवल मैं बता दूंगा आप इससे नहीं हो जाएगा, आपको भी एफर्ट लगाना है, आपको भी करना है, चीज़ें बेहतरीन अंदाज में करना है। कोई भी क्वेरीज होता है आप हमारे, हमारे टेलीग्राम ग्रुप पे आइए, वहाँ पे पूछिए, वहाँ पे अपने क्वेरीज को सॉर्ट आउट कीजिए। बाकी मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में, और नेक्स्ट क्लास में मिलने के बाद अपन आगे का बात करने वाले हैं semiconductor physics में। कोई क्वेरीज है तो जल्दी से बता देंगे। बाकी सेशन कैसा लगा जरूर बताइएगा आप लोग। मिलते हैं कल शाम में आठ बजे, मतलब एट पी एम शार्प आप लोग आ जाइएगा और आराम से फिर कल लेक्चर नंबर जीरो टू का बात करना स्टार्ट करेंगे। तो मिलते हैं, तब तक आप लोग जाइए, अच्छे से रिवीजन करके आइएगा। Thank you, thank you so much.